गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम NCERT का नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जो कि आपकी नीट एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब देखो, इस चैप्टर का नाम है that is called as the plant kingdom. This is the chapter number three of your NCERT of class eleventh. अब इसमें बेटा आपसे अगर इस चैप्टर का वेटेज में बताऊं तो इस चैप्टर के 2021 में फाइव क्वेश्चन जो थे इस चैप्टर से पूछे गए थे। 22 में इस चैप्टर से थ्री क्वेश्चन जो है पूछे गए थे और आपके जो है 2023 में भी थ्री क्वेश्चन जो है मतलब इस चैप्टर से पूछे गए थे। ठीक है, तो हम चैप्टर नंबर टू को कंप्लीट कर चुके हैं। चैप्टर नंबर टू में हमने स्टडी किया है कि क्लासिफिकेशन सिस्टम में कितने किंगडम आपके पास प्रेजेंट है। तो हमने पांच किंगडम स्टडी किए थे, kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi, Animalia and kingdom Plantae. आज हम प्लांटी किंगडम को डिटेल में स्टडी करेंगे। हमने जो है मतलब मोनेरा को भी डिटेल में स्टडी कर दिया है, प्रोटिस्टा को भी स्टडी कर चुके हैं और फंजाई को भी हम डिटेल में स्टडी कर चुके हैं। ठीक है, और इवन हम प्लांट किंगडम का और एनिमल किंगडम का ओवरव्यू ले चुके हैं। ठीक है, और वायरस, विरोइड, प्रायोन्स और माइकोराइजा एंड लाइकन्स के बारे में भी हम स्टडी कर चुके हैं। ठीक है, तो आज हम स्टडी करेंगे प्लांट किंगडम। देखो, प्लांट किंगडम को अंडरस्टैंड करने के लिए आपको समझना पड़ेगा कि प्लांट किंगडम को भी आगे चल के डिवाइड किया हुआ, ठीक है। इसको भी दो भागों में डिवाइड किया है। Number one is called as the cryptogamy, ठीक है, number one is called as cryptogamy and second one is called as the phanerogamy, ठीक है, second one is called as the phanerogamy, ठीक है। बोलने का मतलब क्या है, आपके प्लांट किंगडम को हम दो भागों में डिवाइड करते हैं। ऐसे प्लांट जो सीडलेस हैं उनको हम क्या बोलेंगे, क्रिप्टोगैमी, और जो सीड बियरिंग प्लांट है उनको हम क्या बोलेंगे, फेनेरोगैमी उनको हम बोलेंगे। ठीक है, अब देखो हम क्रिप्टोगैमी को आगे चल के तीन भागों में डिवाइड करते हैं। आगे चल के क्रिप्टोगैमी को भी हमने तीन भागों में डिवाइड किया है। ठीक है, ये जितने भी प्लांट हैं ना बेटा, ये सारे के सारे क्या है, सीडलेस प्लांट होते हैं। तो सबसे पहले इसमें आते हैं आपका Thallophyta. Number one is called as Thallophyta and second is called as bryophyta, ठीक है, second is called as bryophyta, ठीक है, and third is called as the pteridophyta, ठीक है, third is called as the pteridophyta. तो इस क्रिप्टोगैमी में जो भी आपके प्लांट आएंगे उसमें सीडलेस प्लांट आते हैं, और इन सीडलेस प्लांट में क्या होता है कि ये भी आगे चल के तीन ग्रुप में हमने डिवाइड किया है, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा एंड टेरिडोफाइटा। अब हम इसके बाद जो स्टडी करेंगे that is called as the that is called as the Phanerogamae. Phanerogamae को भी हमने जो मतलब दो भागों में डिवाइड किया है। Number one is called as the gymnosperm, ठीक है, number one is called as the gymnosperm and second one is called as the angiosperm, ठीक है, second one is called as angiosperm को हम डिटेल में स्टडी करेंगे, ठीक है। तो मेरा बोलने का मतलब क्या है, आपके प्लांट किंगडम को भी दो भागों में डिवाइड किया है। ऐसे प्लांट जो कि सीडलेस हैं, ऐसे प्लांट जो कि सीडलेस है उनका नाम क्या है, that is Thallophyta, also called as the algae, bryophyta, ठीक है, एंड pteridophyta. लेकिन जो सीड बनाते हैं वो भी आगे आगे चल के जो मतलब दो भागों में डिवाइड कर दिए गए हैं, that is gymnosperm and angiosperm, ठीक है। तो इस चैप्टर में हम इन पाँच डिवीजन के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे, ठीक है। एल्गे के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे, ब्रायोफाइट के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे, टेरिडोफाइट के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे एंड angiosperm के बारे में डिटेल में हम स्टडी करेंगे या gymnosperm के बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे, ठीक है। तो देखो आपने प्रीवियस चैप्टर में क्या पढ़ा, आपने प्रीवियस चैप्टर में विटाकर सिस्टम को डिटेल में स्टडी किया है। 1969 में उसने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दी थी, kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Animalia, kingdom Plantae. इस चैप्टर में हम किंगडम प्लांटे के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे। इस चैप्टर में हम किंगडम प्लांटे के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या है, देखो जब आपका स्टार्टिंग में जब लीनियस ने क्लासिफिकेशन सिस्टम दिया था ना बेटा, तो उसने हर एक ऑर्गेनिज्म को सेल वॉल के बेसिस के ऊपर जो मतलब दो भागों में डिवाइड किया था, किंगडम प्लांटे, किंगडम एनिमलिया। लेकिन इस टू किंगडम क्लासिफिकेशंस के भी बहुत सारे ड्रॉबैक देखे गए थे। ये फोटोसिंथेटिक और नॉन फोटोसिंथेटिक के बीच में डिस्टिंग्विश नहीं कर पाया, नंबर टू वन। नंबर टू क्या होगा, यहाँ पे जो मतलब यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर के बीच में डिस्टिंग्विश नहीं कर पाया, नंबर टू। और साथ में जो मतलब ये आपके यूकैरियोट और प्रोकैरियोट के बीच में डिस्टिंग्विश नहीं कर पाया, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे हम हमारी नॉलेज बढ़ती गई तो हमने क्या किया, मतलब थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन दी, फोर किंगडम क्लासिफिकेशन दी, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दी, और आज हमारे केस में प्लांट किंगडम के अलग ही मीनिंग है। आज हमारे प्लांट किंगडम में पाँच टाइप के जो ग्रुप आते हैं, एल्गे, फन, एल्गे आता है, ब्रायोफाइट आता है, टेरिडोफाइट आता है, gymnosperm आते हैं और angiosperm आते हैं। तो ये आपकी एनसीईआरटी देखने को बोल रही है, ठीक है। तो यहाँ पे एनसीईआरटी क्या बोल रही है, we must stress here that our standing understanding of plant kingdom has changed over time. हमारी जो है अंडरस्टैंडिंग चेंज हो गई है, ठीक है। और जैसे fungi and of Monera and Protista जो होते हैं, जिनके पास क्या होती है, सेल वॉल होती थी, पहले उनको हम क्या करते थे, प्लांटी किंगडम में रखते थे, लेकिन अब उनको हमने क्या कर दिया है, एक्सक्लूड कर दिया है फ्रॉम प्लांटी किंगडम। लेकिन अर्लियर क्लासिफिकेशन सिस्टम में हम क्या करते थे, इसको प्लांटी किंगडम में रखते थे।
So the cyanobacteria, they are also refer to blue green algae, are not algae anymore. देखो साइनोबैक्टीरिया भी आपका क्या है, इसको हम ब्लू ग्रीन एल्गे बोलते हैं, लेकिन वो एल्गे नहीं है, वो क्या है, प्रोकैरियोट है। हम उसको यू, यू बैक्टीरिया में हमने स्टडी कर चुके हैं, ठीक है। और इन दिस चैप्टर हम एल्गे, ब्रायोफाइट, pteridophyte, gymnosperm और angiosperm के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे, ठीक है। उसके बाद उसको देखो यहाँ पे आप देखते हैं कि हम कैसे जो है क्लासिफिकेशन करते हैं। देखो प्लांट किंगडम में जो भी है ना, इसमें मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म आते हैं, जितने भी होंगे सारे के सारे क्या होंगे, मल्टी सेलुलर आएँगे, फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म आएँगे, और ये मेन जो प्लांट है ये आपके बायोस्फीयर के क्या होते हैं, प्रोड्यूसर होते हैं। यही जो है मतलब फोटोसिंथेसिस करते हैं और प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है। ये एक्वेटिक भी हो सकते हैं, टेरेस्ट्रियल भी हो सकते हैं, और इवन ये स्पेसिफिक हैबिटेट में भी क्या हो सकते हैं, ये पाए जा सकते हैं, ठीक है। आपके डिफरेंट हंड्रेड टू थाउजेंड स्पीसीज होती हैं प्लांट की पाई जाती है, ठीक है। तो अगर देखा जाए तो लीनियस ने, अब देखो लीनियस ने किया 1754 में, लीनियस ने क्या किया था 1754 में प्लांट किंगडम को 25 क्लासेस में डिवाइड किया था, 25 क्लासेस में डिवाइड किया था on the basis of number of stamens and carpels, their union and presence और एब्सेंस ऑफ द फ्लावर, ठीक है। तो बोलने का मतलब क्या है, जब लीनियस ने क्लासिफिकेशन सिस्टम स्टार्ट किया तो उसने क्या किया, स्टेमन के बेस के ऊपर, कार्पल के बेस के ऊपर, फ्लावर के बेसिस के ऊपर क्या किया, आपके प्लांट किंगडम को 25 क्लासेस में जो मतलब डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो लीनियस सिस्टम जो था ना वो पूरा का पूरा क्या था, आर्टिफिशियल सिस्टम है। क्यों? क्योंकि ये सेक्सुअल करेक्टर ऑफ प्लांट को क्या करता है, मतलब ये उसको क्या करता है, कंसीडर करता है क्लासिफिकेशन के लिए। देखो क्या होता है, आपकी एनसीईआरटी क्या बोलती है, let us the Let us also look at the classification within angiosperm to understand the some of the concern that influence the classification system. Earlier system of classification जो था used only gross superficial morphological character. जो आपका अर्लियर सिस्टम था क्लासिफिकेशंस का, उसमें क्या किया जाता था, केवल, केवल और केवल मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर ही, मॉर्फोलॉजिकल बेसिस के ऊपर ही क्या किया जाता था, ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई किया जाता था। जैसे हैबिट के बेस के ऊपर, कलर के बेस के ऊपर, नंबर के बेस के ऊपर एंड शेप ऑफ लीव्स के बेसिस के ऊपर जो मतलब उनको हम, अ, क्या हैबिट है प्लांट की, क्या कलर है, नंबर है एंड शेप ऑफ लीव्स होगी। और दे पर मेनली जो बेस होते थे, ये जो आपके करेक्टर, इनको क्लासिफिकेशन करने का तरीका जो था वो वेजिटेटिव करेक्टर को ही स्टडी किया जाता था, based mainly on the vegetative character और ऑन the androecium structure, ठीक है। और इसको क्या देखा जाता है, केवल और केवल जो है एंड्रोशियम के स्ट्रक्चर के बेसिस के ऊपर ही क्या किया जाएगा, मतलब इसको स्टडी किया जाता है, ठीक है, स्टडी किया जाएगा। ऐसे सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन बोलते थे। और दे सेपरेटेड द, इससे क्या हुआ, इसका एक ड्रॉबैक ये हुआ कि इसमें बहुत सारी क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज होती है वो सेपरेट होगी, ठीक है। They separate the closely related species since they were based on a few characteristic. Obviously जब आप किसी ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई करोगे ना और बहुत ही कम करेक्टर के ऊपर आप वेटेज रखोगे तो इससे क्या होगा कि बहुत सारी क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज भी क्या होती है वो सेपरेट हो जाती है, वो अलग अलग ग्रुप में चली जाती है। इसलिए आर्टिफिशियल सिस्टम जो होता है, आर्टिफिशियल सिस्टम क्या करता है, करेगा, give equal weightage to वेजिटेटिव करेक्टर को भी वो इक्वल वेटेज देता था और साथ साथ में सेक्सुअल करेक्टर को भी जो मतलब वो इक्वल वेटेज देता था। That is not acceptable. क्यों? क्योंकि वेजिटेटिव करेक्टर्स होते हैं वो एनवायरनमेंट के द्वारा जो होता है मतलब वो ईजिली अफेक्ट हो जाते हैं। ऑब्वियसली आज अगर टेम्परेचर हाई है तो लीफ का स्ट्रक्चर अलग हो जाता है, टेम्परेचर लो है तो लीफ का स्ट्रक्चर अलग, अलग हो जाएगा, ठीक है। तो बोलने का मतलब क्या है, आपके आर्टिफिशियल सिस्टम में इक्वल वेटेज दिया जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, इक्वल वेटेज दिया जाता है वेजिटेटिव एंड सेक्सुअल करेक्टर्स को, और दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल. क्यों? क्योंकि वेजिटेटिव करेक्टर्स होते हैं they are affected by the जो है मतलब एनवायरनमेंट के द्वारा इनको इन्फेक्ट, अफेक्ट किया जा सकता है, ठीक है। तो आर्टिफिशियल सिस्टम जो होता है Linnaeus system of classification is called as the artificial system of classification. क्यों? क्योंकि ये सेक्सुअल करेक्टर को भी स्टडी किया जाता था और साथ साथ में वेजिटेटिव करेक्टर को भी क्लासिफिकेशन के टाइम जो इक्वल वेटेज दी जाती थी। तो आपने याद रखना कि Linnaeus system of classification is called as the artificial system of classification, ठीक है। हमारे पास तीन सिस्टम आते हैं क्लासिफिकेशन के, आर्टिफिशियल आता है, नेचुरल आता है, उसके बाद फाइलोजेनेटिक भी आता है, ठीक है। इसके बाद देखो अगर नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन को हम देखें तो उसमें क्या होता था, केवल ये देखा जाता था कि नेचुरल एफिनिटीज क्या है ऑर्गेनिज्म के बीच में, ऑर्गेनिज्म के बीच में नेचुरल एफिनिटीज क्या थे, और इसमें केवल एक्सटर्नल फीचर को ही स्टडी नहीं किया जाता था, लेकिन साथ साथ में इंटरनल स्ट्रक्चर को भी साथ में जो मतलब कंसिडर किया था। जैसे अल्ट्रा स्ट्रक्चर क्या है किसी प्लांट का, एनाटॉमी कैसी है, study of, study of the internal tissue, embryology कैसी है, और फाइटोकेमिस्ट्री यानी कि उसके अंदर कौन से प्लांट के अंदर कौन से केमिकल के बेसिस के ऊपर ही हम क्या करते हैं क्लासिफिकेशन देते थे। तो सच एक क्लासिफिकेशन ऑफ फ्लावरिंग प्लांट ये जो दी गई थी that is given by George Bentham and Joseph Dalton Hooker. Bentham and Hooker system of classification is called as the natural system of classification. तो बोलने का मतलब क्या है, देखो एनसीईआरटी के according as the natural system of classification जो था डेवलप हुआ तो which were based on the natural affinity तो देखते ही देखता था ऑर्गेनिज्म के बीच में, लेकिन साथ साथ में जो मतलब इंटरनल करेक्टर के साथ साथ एक्सटर्नल फीचर को भी वो इक्वल वेटेज देता था। Not only the external feature but also, also in the internal feature like ultrastructure, anatomy की आती, एम्ब्रियोलॉजी की आती, फाइटोकेमिस्ट्री को भी इक्वल वेटेज किया जाता था। और ऐसा सिस्टम किसने दिया, जॉर्ज बेंथम एंड हुकर ने जो मतलब ये क्लासिफिकेशन सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, it is the natural system of classification, natural system of classification. उसके बाद तीसरा आया, तीसरा आपका फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। इसमें क्या किया जाता था कि इवोल्यूशनरी हिस्ट्री या फाइलोजिनी के ऊपर भी जो है मतलब वेटेज दिया जाने लगा, और इसमें आता है आपका एंगलर एंड प्रांटल, ठीक है, Engler and Prantl system of classification is called as the phylogenetic system of classification. तो बोलने का मतलब क्या है, आपने तीन बेसिस के ऊपर और प्लांट को क्लासीफाई किया है। Number one is called as the artificial system of classification, number two is called as the natural system of classification, number three is called as the phylogenetic system of classification. Artificial में क्या था, वेजिटेटिव करेक्टर को और सेक्सुअल करेक्टर को इक्वल वेटेज दी जाती थी, लेकिन वो क्या था, जरूरी नहीं था। क्यों? क्योंकि इसमें वेजिटेटिव करेक्टर्स होते हैं वो एनवायरनमेंट के द्वारा जो मतलब वो इक्वली क्या हो जाते हैं, वो जो है एनवायरनमेंट के द्वारा जो होते हैं अफेक्ट हो जाते हैं। तो आपका आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन का एग्जाम्पल क्या है, linear system of classification. Number two, आपने नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन देखा, इसमें बेंथम एंड हुकर जो मतलब आपका सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन आता है। इसमें क्या हुआ, इसमें जो मतलब एक्सटर्नल फीचर, नेचुरल एफिनिटीज़ और साथ में इंटरनल फीचर को भी वेटेज दिया जाने लगा, जैसे स्ट्रक्चर क्या है, एनाटॉमी क्या है, एम्ब्रियोलॉजी क्या है, फाइटोकेमिस्ट्री क्या है। तो इसमें Bentham and Hooker system of classification जो होता है वो आपका नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन में आता है। अब जो आता है आपका फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन आता है। फाइलो में क्या होता है, इसमें एवोल्यूशनरी हिस्ट्री ऑफ ऑर्गेनिज्म भी देखी गई, ठीक है, इसमें एंगलर और पेरेंटल वाला सिस्टम भी आता है, ठीक है। तो एट प्रेजेंट क्या है बेटा, आजकल एट प्रेजेंट जो है मतलब, अ, phylogenetic system of classification based on the evolutionary relationship between the various organism जो होते हैं they are acceptable. और this assume that organism belonging to same group या same taxa have the common ancestor. तो we now use the information from many other source to, uh, to help the resolve difficulty. हम जो है मतलब ऐसा नहीं कि मतलब इन्हीं के ऊपर डिपेंड है, हम और भी सोर्स से क्या करते हैं मतलब क्लासिफिकेशन सिस्टम को क्या करते हैं मतलब अंडरस्टैंड करते हैं। This become more important when there is no supporting fossil evidences. Obviously आपके फाइलोजेनेटिक जो सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन है वो उसका मेन जो, अ, इंपॉर्टेंट रोल है वो फॉसिल्स के ऊपर है। अब मान लो किसी ऑर्गेनिज्म के फॉसिल ही जो है मतलब क्या बोलते हैं, उम, नहीं अवेलेबल है, तो उस केस में हम क्या करेंगे, इस केस में जो है मतलब जो है मतलब न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी जो कि now easily correct use by computer, ठीक है, हम न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी का भी यूज़ लग पड़े हैं करने, ठीक है। जैसे न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी में क्या होता है, इसको easily carried out by using computer and is based on the all observable characteristic, ठीक है। जैसे मतलब जो भी ऑब्जर्व आप करेक्टर करोगे उन्हीं के बेसिस के ऊपर हम क्या करेंगे, हम किसी ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई करेंगे, ठीक है। जैसे नंबर और कोड जो होते हैं करेक्टर्स को जो है असाइन कर दिए जाते हैं और डाटा को उस टाइम क्या होगा प्रोसेस किया जाएगा। और इसी तरह क्या होगा मतलब हर एक करेक्टर को इक्वल इंपॉर्टेंस और सेम टाइम पे जो होते हैं हजारों में ला-, सैकड़ों में जो होते हैं मतलब करेक्टर जो होते हैं कंसिडर किए जाते हैं। तो न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी में क्या होता है, न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी में हम जो होते हैं हर एक करेक्टर को इक्वल वेटेज देते हैं, ठीक है। हम कंप्यूटर के थ्रू उनको कोड असाइन करते हैं और प्रोसेसिंग करेंगे, यानी कि बोलने का मतलब क्या है कि आपके हर एक करेक्टर को इक्वल इंपॉर्टेंस जो होती है दी जाती है और सेम टाइम पे जो मतलब हम हज़ार सैकड़ों में जो मतलब हंड्रेड ऑफ करेक्टर को जो मतलब स्टडी कर सकते हैं। न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी में, ठीक है, न्यूमेरो टेक्सोनॉमी बोलते हैं। उसके बाद आता है आपका साइटोटेक्सोनॉमी। साइटोटेक्सोनॉमी में क्या होता है, हम जो है साइटोलॉजिकल इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग, साइटोलॉजिकल इन्फॉर्मेशन मतलब आपके जो है मतलब क्रोमोसोम का नंबर क्या है, ठीक है, स्ट्रक्चर क्या है, बिहेवियर क्या है, इस बेसिस के ऊपर भी हम क्या करते हैं, ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई करते हैं। कीमोटैक्सोनॉमी में हम क्या करते हैं, बहुत सारे केमिकल, केमिकल जो मतलब आपके कांस्टेंट होते हैं, प्रोटीन है, डीएनए है, ठीक है, या आपके जो बहुत सारे मतलब अमाइनो एसिड के बेसिस के ऊपर हम क्या करते हैं, सा-, जो भी टाइप के केमिकल्स आपके प्लांट में पाए जाते हैं उस बेसिस के ऊपर भी हम क्या करते हैं, मतलब ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई करते हैं। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनने के चांसेस जो है बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कीमोटैक्सोनॉमी में क्या है, that uses the chemical constant of the plant to resolve the confusion are also used by taxonomist this day. तो बोलने का मतलब क्या है कि हमने जो है मतलब आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन भी देखा, ठीक है, उसके बाद नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन भी देखा, फाइलोजेनेटिक सिस्टम, अ, ऑफ क्लासिफिकेशन भी देखा, न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी भी देखी, उसके बाद साइटोटेक्सोनॉमी भी देखी हमने, और कीमोटैक्सोनॉमी को भी हमने देख लिया, ठीक है। अब प्लांट किंगडम को फाइलोजेनी के बेस के भी ऊपर या सीड हैबिट के अकॉर्डिंग हमने क्या किया, दो भागों में डिवाइड किया, क्रिप्टोगैमी और फेनेरोगैमी। क्रिप्टोगैमी में हम तीन चीज़ें पढ़ेंगे, एल्गे पढ़ेंगे, ठीक है, ब्रायोफाइट पढ़ेंगे और टेरिडोफाइट पढ़ेंगे, ठीक है। उसी तरह हम फेनेरोगैमी में क्या करेंगे, gymnosperm और angiosperm के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे, ठीक है। तो आ जाओ हम एल्गे स्टार्ट करते हैं। देखो एल्गे को हम क्या बोलते हैं, थैलोफाइटा भी बोलते हैं। Algae is also called as the Thallophyta. तो एल्गे क्या है, ये क्लोरोफिल बियरिंग, और ऑब्वियसली प्लांट है तो उनमें क्या होगा, क्लोरोफिल होगा। सिंपली कैसे होते हैं, ये थैलोइड होते हैं। थैलोइड मतलब इनमें ना ही रूट और ना ही स्टेम, इनकी बॉडी जो होती है without root, without stem, without leaf present होती है, अनडिफ्रेंशिएटेड होती है, ठीक है। बोलने का मतलब क्या है, डेफिनेट रूट बनी है, डेफिनेट शूट बनी है, डेफिनेट लीफ भी प्रेजेंट नहीं होगी, ठीक है, लेकिन क्लोरोफिल प्रेजेंट है, ग्रीन कलर के होंगे, ठीक है। और ये ऑटोट्रॉपिक होते हैं और लार्जली कैसे होते हैं, एक्वेटिक भी हो सकते हैं आपके, जिसमें फ्रेश वाटर भी हो सकते हैं, मैरीन भी हो सकते हैं, ठीक है। और ये बहुत सारे टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में पाए जाते हैं, जैसे मॉइस्ट स्टोन के ऊपर भी होता है, सॉइल के ऊपर भी हो सकते हैं, वुड के ऊपर भी हो सकते हैं। और कुछ एल्गे जो होती हैं फंजाई के साथ जो होती है, मतलब वो एसोसिएशन बनाती है, उसको हम क्या बोलते हैं, लाइकन, जो कि हम पढ़ के आ रहे हैं, ठीक है। और कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो कि एनिमल्स के ऊपर भी पाए जाते हैं, स्लोथ बियर के ऊपर भी इनको देखा जाता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे the form and size of algae बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। Form and size of algae जो होते हैं ये हाईली क्या है, वेरिएबल है, ठीक है। रेंजिंग फ्रॉम कॉलोनियल, कॉलोनी मतलब यहाँ पे डेफिनेट नंबर ऑफ सेल जो होते हैं कॉलोनी में मिलते हैं, उसको हम बोलते हैं सिनोबियम, ठीक है। वॉल्वॉक्सिक कॉलोनी को हम क्या बोलते हैं, सिनोबियम बोलते हैं। इसमें डेफिनेट नंबर ऑफ सेल जो है मतलब देखने को मिलते हैं। तो वॉल्वॉक्स क्या है, ये इसके पास सिनोबियम होता है, ठीक है। फिलामेंटस फॉर्म में भी हो सकते हैं। फिलामेंट फॉर्म, फॉर्म का मतलब क्या है कि when cell are place one above another, this is called as the filamentous form of एल्गे जैसे यूलोथ्रिक्स है, स्पाइरोगैरा जो होते हैं ये फिलामेंट की फॉर्म में भी होते हैं। और कुछ ऐसे मरीन एल्गे हैं जो कि बड़े बड़े ट्रीज होते हैं आपके सी के अंदर, ओशन के अंदर बनाते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, कैल्प। और जो क्या करेंगे, बहुत मैसिव प्लांट बॉडी बनाते हैं। कैल्प में आते हैं आपके मैक्रोसिस्टिस, ठीक है, कैल्प में आपके मैक्रोसिस्टिस आते हैं और साथ में एक, एक और आता है नीरियोसिस्टिस, ठीक है, नीरियोसिस्टिस भी इसमें ही आता है, ये आपने याद रखना। तो जो क्या करेंगे, मैसिव प्लांट बॉडी बनाते हैं, मैसिव प्लांट बॉडी बनाते हैं, that is Macrocystis and Nereocystis, इसमें हम स्टडी करते हैं, ठीक है। उसके बाद एल्गे रिप्रोड्यूस कैसे करती है? एल्गे जो होती है ये वेजिटेटिव वे में भी रिप्रोड्यूस कर सकती है, फ्रेगमेंटेशन के थ्रू कर सकती है कि एल्गे की बॉडी जब फ्रेगमेंट में टूट जाएगी तो ऑब्वियसली एक हर एक फ्रेगमेंट जो होता है नई एल्गे बनाएगा, तो that is the vegetative part जो है रिप्रोडक्शन में हेल्प कर रहा है। असेक्सुअल फॉर्मेशन भी होती है यहाँ पे, जूओस्पोर बनते हैं, ठीक है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होती है डिफरेंट टाइप के स्पोर बनते हैं, जूओस्पोर नॉर्मली कॉमन होते हैं, ठीक है। और सेक्सुअल में क्या होती है, गैमेट बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एल्गे जो होती है produce by vegetative, asexual and sexual method. Vegetative reproduction जो होती है कैसे होती है, by the way of fragmentation. इसका मतलब क्या है, आपकी एल्गे फ्रेगमेंट में ब्रेक हो जाएगी। जब फ्रेगमेंट में ब्रेक होगी तो हर एक फ्रेगमेंट क्या करेगा, नई एल्गे जो है मतलब उसको गिव राइज कर सकता है, वो नए थैलस में डेवलप हो जाएगा, उसी को हम क्या बोलेंगे, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन बाय फ्रेगमेंटेशन बोलेंगे। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होगी, आपके डिफरेंट टाइप के स्पोर बनेंगे, जिसमें मोस्ट कॉमन कौन सा है, जूओस्पोर। और जूओस्पोर कैसे होते हैं, ये जो है मतलब फ्लैजिलेट होते हैं और इनमें क्या होता है, फ्लैजिला प्रेजेंट होते हैं। और ये कैसे होते हैं, ये मोटाइल होते हैं। कैसे होते हैं, ये मोटाइल होते हैं, दे आर फ्लैजिलेटेड, ठीक है, मोटाइल होते हैं। और ये जो है मतलब आपके क्या होते हैं, on germination give rise to new plant. और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होती है इसमें दो टाइप के गैमेट बनते हैं, ठीक है। और दीज गैमेट जो होते हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन बनता है आपका, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होती है takes place through fusion of two gamete और these gamete can be flagellated, ठीक है। अगर ये गैमेट दोनों के दोनों क्या हैं, फ्लैजिलेटेड हैं, दोनों के दोनों गैमेट क्या हैं, फ्लैजिलेटेड हैं, और दोनों क्या करेंगे मतलब ऑब्वियसली मोटाइल होंगे, सिमिलर साइज के होंगे, और इनको हम बोलेंगे आइसोगैमी। लेकिन कई बार क्या होते हैं, नॉन फ्लैजिलेटेड भी हो सकते हैं, नॉन मोटाइल हो सकते हैं, सिमिलर साइज के होंगे जैसे स्पाइरोगैरा में, तो इस टाइप की रिप्रोडक्शन को हम बोलते हैं आइसोगैमस। देखो कैसे, अगर आपकी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में बात करें तो ये जो होती है तीन टाइप की होती है, आइसोगैमी एंड हेटेरोगैमी। आइसोगैमी में क्या है कि आपके male gamete and female gamete जो होते हैं उनका साइज जो है सेम हो सकता है, लेकिन आइसोगैमी भी दो टाइप की हो सकती है। ये अगर आपके दोनों गैमेट क्या हैं, फ्लैजिलेटेड हैं, ठीक है, जैसे एग्जाम्पल है, लेकिन दोनों के हैं सेम साइज के हैं, फ्लैजिलेटेड हैं, एग्जाम्पल है यूलोथ्रिक्स, ठीक है। अगर दोनों गैमेट जो होते हैं नॉन फ्लैजिलेटेड है, ठीक है। तो एग्जांपल क्या है, स्पाइरोगैरा, ठीक है। स्पाइरोगैरा जो होता है it is the example of non flagellated. अगर नॉन फ्लैजिलेटेड तो नॉन मोटाइल होंगे, यहाँ पे मोटाइल होंगे, लेकिन दोनों सेम साइज के होंगे, और यहाँ पे क्या होंगे, नॉन मोटाइल होंगे, तो क्या होंगे, ये भी सेम साइज के हैं, लेकिन एक फ्लैजिलेटेड है, एक नॉन फ्लैजिलेटेड है। तो फ्लैजिलेटेड का एग्जाम्पल है आपका कौन सा, यूलोथ्रिक्स, एंड नॉन फ्लैजिलेटेड का एग्जाम्पल है that is spirogyra, आपने याद रखना है। लेकिन दोनों में क्या हो रही है, आइसोगैमी ही हो रही है, ठीक है। उसके बाद आती है हिट्रोगैमी, जो कि आगे चल के दो भागों में डिवाइड हो जाती है। हिट्रोगैमी में क्या होता है, हिट्रोगैमी में एनाइसोगैमी, आपके दोनों गैमीट्स जो होंगे वो डिसिमिलर इन यूडोरिना, यूडोरिना, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, दो गैमीट तो फ्यूज कर रहे हैं, लेकिन दोनों गैमीट जो होते हैं वो डिसिमिलर इन साइज होते हैं, जैसे यूडोरिना की स्पीसीज है, एनाइसोगैमस है। लेकिन अगर इसमें क्या होगा, दो डिफरेंट साइज के होंगे, एक लार्ज साइज का होगा, एक स्मॉल साइज का होगा। जो लार्ज साइज का उसको हम क्या बोलेंगे, मैक्रोगैमेट बोलेंगे, और जो स्मॉल साइज का होगा उसको हम क्या बोलेंगे, माइक्रोगैमेट बोलेंगे, ठीक है। उसको हम क्या बोलेंगे, माइक्रोगैमेट बोलेंगे। दोनों फ्यूज करेंगे। This is the example of anisogamous, anisogamy, Eudorina is the example. And oogamous में क्या होगा, आपके इसमें भी डिफरेंट टाइप के मेल दो गैमेट होंगे। मेल गैमेट कैसा होगा, मोटाइल होगा, उसमें फ्लैजिला प्रेजेंट होगा, लेकिन फीमेल गैमेट जो होगा लार्ज होगा, नॉन मोटाइल होगा, स्टैटिक होगा। इस टाइप को हम क्या बोलेंगे, that is oogamy या oogamous type of fertilization. And यहाँ पे इसको वॉल्वॉक्स एंड फ्यूकस जो मतलब एग्जाम्पल है, यहाँ से क्वेश्चन आपका एग्जाम में बनता ही बनता है, तो उसको अकॉर्डिंग आपने काम करना है, ठीक है। बोलने का मतलब क्या है कि आपके एल्गे में क्या है बेटा, आपके एल्गे में तीन टाइप की सेक्सुअल, देखो आपकी एल्गे जो होती है तीन वे में प्रोडक्शन शो कर रही है। Number one is called as the, uh, vegetative propagation, number vegetative reproduction, number two is called as the asexual and number three is called as the sexual reproduction. और वेजिटेटिव में क्या हो रहा है, फ्रेगमेंटेशन सबसे कॉमन है। आपकी जो एल्गे है वो फ्रेगमेंट में ब्रेक हो जाएगी, जब फ्रेगमेंट में ब्रेक होगी तो हर एक फ्रेगमेंट क्या करेगा, एक नया थैलस फॉर्म करेगा। असेक्सुअल में क्या हो रहा है, असेक्सुअल में जूस्पोर नॉर्मली बन रहे हैं और जूस्पोर जो होते हैं वो मोटाइल होते हैं, फ्लैजिला प्रेजेंट होते हैं और ये भी एक नए थैलस बना सकते हैं। और सेक्सुअल में गैमीट बनते हैं, अगर गैमीट जो है सेम साइज के हैं, ठीक है, मॉर्फोलॉजिकली सेम है, then they are called as the isogamete. और इस टाइप के फ्यूजन को हम क्या बोलेंगे, आइसोगैमी बोलेंगे। और ये भी दो टाइप की होती है, अगर दोनों जो गैमीट थे सेम साइज के थे लेकिन फ्लैजिलेटेड थे, मोटाइल थे, यूलोथ्रिक्स is the example. अगर दोनों गैमीट सेम साइज के हैं, मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर है, लेकिन न, आपके जो है नॉन फ्लैजिलेटेड हैं, तो एग्जाम्पल है स्पाइरोगैरा, ठीक है। एंड आइसोगैमी के दो एग्जाम्पल आते हैं, फ्लैजिलेटेड एंड नॉन फ्लैजिलेटेड में। उसके बाद एनआइसोगैमी में एग्जाम्पल आता है कि दो डिफरेंट टाइप के मॉर्फोलॉजिकली डिफरेंट है, ठीक है, फिजियोलॉजिकली हो सकता है सिमिलर भी हो सकते हैं, ठीक है। तो बोलने का मतलब क्या है, मॉर्फोलॉजिकली क्या थे, डिफरेंट थे, तो इसमें जो फीमेल गैमेट होगा लार्ज होगा उसको हम क्या बोलेंगे, मैक्रोगैमेट, और जो मेल गैमेट होगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, माइक्रोगैमेट बोलेंगे। दोनों फ्यूज करेंगे, यूडोरिना इज द एग्जाम्पल. लेकिन ओगैमी में क्या हो रहा है, ओगैमी में आपके जो मतलब फीमेल गैमेट क्या था, लार्ज था, फूड स्टोरिंग था, स्टैटिक था, वो मूव नहीं करता है, एंड आपका जो मतलब मेल गैमेट जो होता है स्मॉल था, फ्लैजिलेटेड था, मोटाइल था, इन दोनों के बीच में जो मतलब फ्यूजन हो रही है। एग्जाम्पल है Volvox and Fucus is the case, ठीक है, Volvox is the and Fucus is the case of oogamy, ठीक है। अब यहाँ पे ये तो हमने डिटेल में स्टडी कर लिया है। अब देखो एल्गे जो होती है, एल्गे जो होती है ये यूजफुल होती है मैनी वैरायटी ऑफ वे में। देखो कैसे यूजफुल क्यों है, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है आपका। At least half of, half of total carbon dioxide इस अर्थ के ऊपर जो फिक्स की जाती है that is by the way of photosynthesis it done by the algae. Carbon dioxide fixation क्या होती है, कार्बन डाइऑक्साइड को चेंज कर दिया जा रहा है ग्लूकोज में, ये आपने फोटोसिंथेसिस में पढ़ेंगे। जब हम फोटोसिंथेसिस को डिटेल में करेंगे तो वहाँ पे इसको स्टडी करेंगे, तो वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड वाटर मॉलिक्यूल जब कंबाइन करता है तो ग्लूकोज बनता है। तो जब ये बनेगा तो वहाँ पे जो है fifty percent of carbon dioxide जो होती है वो आपका एल्गे ही क्या करता है, फोटोसिंथेसिस के क्या करेगा, फिक्स करेगा। और being photosynthetic they increase the level of dissolve oxygen in their immediate environment. क्यों? क्योंकि आपकी एल्गे जो होती है मेरीन है, फ्रेश वाटर भी है, मेरीन भी है, एक्वेटिक है, तो ऑब्वियसली फोटोसिंथेसिस कहाँ हो रही है, पानी के अंदर हो रही है। पानी के अंदर जब कार्बन डाइऑक्साइड फोटोसिंथेसिस होती है, ऑक्सीजन रिलीज होती है, तो आपके पानी में जो कि डिजॉल्व ऑक्सीजन की कंटेंट भी बढ़ जाएगा। दे आर पैरामाउंट जो है मतलब इंपॉर्टेंस के होते हैं, क्यों? और ये जो होते हैं प्राइमरी प्रोड्यूसर हैं एनर्जी रिच कंपाउंड के, ठीक है, और ये बहुत सारे फूड साइकिल बनाते हैं हमारे एक्वेटिक एनिमल के, ठीक है। मैनी स्पीसीज होती हैं, मैनी स्पीसीज जैसे of Porphyra, Porphyra is the red algae, Laminaria and Sargassum जो होते हैं are the among seventeen species of marine algae जिनको फूड के रूप में यूज किया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपका पोरफायरा है, लेमिनेरिया है, सारागासम जो है ये and are the among the seventy species of marine algae जिनको फूड के रूप में यूज़ किया जाता है। लेकिन कुछ ऐसी ब्राउन एंड रेड एल्गे हैं जो कि large amount of hydrocolloid produce करती हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन बना हुआ है, हाइड्रोकोलॉइड क्या होते हैं, जो कि वाटर को होल्ड करते हैं, वाटर होल्डिंग सब्सटेंसेज होते हैं। जैसे एल्जीन जो होती है ये कौन प्रोड्यूस करेगा, ब्राउन एल्गे करेंगे। और कैराग्रीन ये रेड एल्गे जो होती है यहाँ से मिलती है हमें, विच आर यूज कमर्शियली। और अगार क्या है, एक ऐसा कमर्शियल प्रोडक्ट है जो कि हम जो मतलब जिलेडियम, ठीक है, एंड ग्रासिलेरिया से जो मतलब यूज़ करते हैं और उसको हम क्या करते हैं टिश्यू कल्चर में, ठीक है, साथ में जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में और साथ में आइसक्रीम और जेलीज को प्रिपेयर करने में जो मतलब इसका यूज़ किया जाता है। कहाँ से मिलता है हमें अगार अगार, ये जो है मतलब ये आपके मीडियम को सॉलिडिफाई करने में काम आता है, ठीक है। मीडियम और ग्रासिलेरिया दोनों क्या रेड एल्गे है, ठीक है। Grow microbes and preparation of ice cream and jellies. और क्रोला क्या है, क्लोरेला जो है कि यूनिसेलुलर एल्गे है, रिच इन, अ, जो है मतलब प्रोटीन Is use to food supplement even by space traveller. और एल्गे को हम क्या करते हैं, तीन भागों में डिवाइड करते हैं on the basis of their pigment, ठीक है। और स्टोर फूड की फॉर्म में क्या करेंगे, उनको हम तीन भागों में डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो बोलने का मतलब क्या है कि आपकी एल्गे जो है ना बेटा, उसके अगर वेजिटेटिव स्ट्रक्चर को देखा जाए तो थैलस है, नहीं उसके अंदर कोई डिफ्रेंशिएशन नहीं है रूट की, स्टेम की, लीव्स की। और एल्गल सेल वॉल जो होती है इसमें दो लेयर होती है। ऑब्वियसली प्लांट है, प्लांट में सेल वॉल होगी, ठीक है, प्लांट में सेल वॉल दो लेयर होगी, इनर लेयर जो होगी वो सेलुलोज की बनी होती है और आउटर लेयर जो होती है वो पेक्टिन की बनी होती है, ठीक है। ऑब्वियसली सेलुलोज है, इनर लेयर जो होती है it is made up of cellulose and outer layer is made up of pectin, ठीक है। अगर एल्गे में हम, अब देखो इसको डिवाइड किया गया है पिगमेंट के बेसिस के ऊपर, ठीक है। तो इसकी तीन टाइप हैं, क्लोरोफाइसी, रेडो, रोडोफाइसी एंड आपके जो मतलब यहाँ पे फियोफाइसी। ये तीन टाइप के जो है मतलब यहाँ पे एल्गे यहाँ पे दिखाई गई है आपकी बुक में, ठीक है। तो division of algae and their main character, तो क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी, रोडोफाइसी, इनका कॉमन नाम क्या है? क्लोरोफाइसी को हम ग्रीन एल्गे भी बोलते हैं, ठीक है। ब्राउन एल्गे फियोफाइसी को बोलते हैं, रेड एल्गे हम रोडोफाइसी को बोलते हैं। पिगमेंट के बेसिस के ऊपर इनको हम डिवाइड कर रहे हैं। जैसे क्लोरोफाइसी में मेन पिगमेंट कौन सा है? क्लोरोफिल ए एंड बी, ठीक है। क्लोरोफिल ए एंड बी जो है मतलब वो मेन पिगमेंट है क्लोरोफाइसी में, ठीक है। लेकिन उसी तरह अगर ब्राउन एल्गे में आप देखोगे तो क्लोरोफिल ए एंड सी जो होता है it is the main pigment, A and C is the main pigment, लेकिन साथ में फ्यूकोजेंथिन भी होता है, ऑरेंज कलर का पिगमेंट ये देखने को मिलता है आपको फियोफाइसी में। उसी तरह क्लोरोफ रेडोफाइसी में क्लोरोफिल ए भी है, रोडो से डी भी याद रखना, और फाइकोविलिन यानी कि एक और पिगमेंट होता है फाइकोरिथ्रिन भी होता है। एक तो हमने याद रख लिया कि क्लोरोफाइसी में क्लोरोफिल ए एंड बी है, क्लोरोफिल आपकी फियोफाइसी में क्लोरोफिल ए एंड सी है और साथ में फ्यूकोजेंथिन भी है। रोडोफाइसी में क्लोरोफिल ए है, डी है और फाइकोरिथ्रिन प्रेजेंट होता है, फाइकोरिथ्रिन प्रेजेंट होता है। अब स्टोर फूड के बेसिस के ऊपर देखते हैं। स्टोर फूड जो होता है क्लोरोफाइसी जो होती है स्टार्च की फॉर्म में जो होती है फूड स्टोर करती है। आपका मैनिटोल और laminarin, Laminaria and Sargassum are the member of the brown algae, तो ये मैनिटोल और लेमिनेरियन की फॉर्म में क्या करती है, फूड को स्टोर करती है। और इसी तरह रोडोफाइसी भी फ्लोरिडिन स्टार्च की फॉर्म में जो होती है मतलब वो फूड को स्टोर करती है। सेल वॉल क्या है, सेलुलोज की बनी होती है। आपको मैंने बताया था कि एल्जीन कहाँ से मिलता है, हमें ब्राउन एल्गे से मिलता है, तो एल्जीन और सेलुलोज जो होता है ये फियोफाइसी में पाया जाता है। सेलुलोज, पेक्टिन और पॉली पॉलीसल्फेट एस्टर कहाँ पाए जाते हैं, ये आपके रोडोफाइसी में पाए जाते हैं, ठीक है। Flagellar number and position of insertion. अब देखो फ्लैजला कितने होते हैं, फ्लैजला जो होते हैं वो दो से आठ होते हैं, ठीक है, दो से आठ होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है। आपके जो क्लोरोफाइसी में जो फ्लैजला हैं कितने हैं, दो से आठ हो सकते हैं, ठीक है। सारे के सारे क्या होते हैं, इक्वल होंगे और सारे के सारे कहाँ पाए जाएंगे, एपिकल पोजीशन में ही पाए जाएंगे, एपिकल पोजीशन में ही पाए जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे इसमें दो हैं लेकिन अनइक्वल हैं, और आपके रोडोफाइसी में फ्लैजला जो होते हैं वो एबसेंट होते हैं। क्या होते हैं, रोडोफाइसी में फ्लैजला एबसेंट होते हैं, ठीक है। ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। उसके बाद उसके बाद है आपका हैबिटेट। हैबिटेट के बेसिस के ऊपर देखो आपकी जो क्लोरोफाइसी है दैट इज़ फ्रेश वाटर है, ब्रैकिश वाटर में पाई जाती है और सॉल्ट वाटर में भी ये पाई जाएगी, ठीक है। फ्रेश वाटर में, ब्रैकिश वाटर में, सॉल्ट वाटर में पाई जाएगी, फ्रेश वाटर में सम होगी, ब्रैकिश वाटर और सॉल्ट वाटर में मैक्सिमम पाई जाएगी, आपने ये भी याद रखना है। तो this is the division of algae on the basis of their pigment. अब देखो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग क्या बोलते हैं, member of Chlorophyceae. Member of Chlorophyceae जो होती हैं they are commonly called as the green algae बोलेंगे, ठीक है, हमें पता है। प्लांट बॉडी जो होती है वो यूनिसेलर भी हो सकती है, जैसे क्लेमाइडोमोनास जो होता है एग्जाम्पल है ग्रीन एल्गे का जो कि यूनिसेलर होता है। कॉलोनियल भी हो सकती है, बॉल बॉक्स एग्जाम्पल है कॉलोनियल का। फिलामेंटस जो होती है, फिलामेंटस एग्जाम्पल है यूलोथ्रिक्स और स्पाइरोगैरा जो होते हैं फिलामेंटस होते हैं। और ये ग्रीन की होती हैं, क्यों? क्योंकि इनमें dominance of pigment chlorophyll A and B present होता है। इनमें जो पिगमेंट होता है क्या होता है, chlorophyll A and B pigment पाया जाता है, ठीक है। पिगमेंट कहाँ होगा? क्लोरोप्लास्ट के अंदर होगा। क्लोरोप्लास्ट के अंदर कहाँ होगा? थाइलाकॉइड में होगा, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट जो होते हैं ये डिस्कॉइड शेप भी हो सकते हैं, डिस्कॉइड शेप का भी हो सकता है, प्लेट लाइक भी हो सकता है, रेटिकुलेट भी हो सकता है, कप शेप भी हो सकता है, स्पाइरल भी हो सकता है, रिबन शेप भी हो सकता है इन डिफरेंट स्पीसीज में, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, ribbon shape, cup shape, reticulate, ये इसमें भी क्या हो सकते हैं, ये डिफरेंट शेप में हो सकते हैं। उसके बाद देखो यहाँ पे most of member have one or more storage body called pyrenoid, जो कि क्लोरोप्लास्ट में ही होती हैं, जो कि स्टार्च और प्रोटीन को जो है मतलब प्रोटीन के साथ साथ स्टार्च भी क्या करती है, स्टोर करती है। Pyrenoid contain protein beside starch. Some algae may store food in the form of oil droplet. Green algae जो होती है इनके पास रिजिड सेल वॉल होती है और inner layer of cellulose and outer layer of pectose, ये आपने याद रखना है, inner layer of cellulose and outer layer of pectose बनती है, ठीक है। और वही आ गया वेजिटेटिव प्रोपेगेशन फ्रेगमेंटेशन से होती है, फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंट टाइप के स्पोर बनते हैं असेक्सुअल में, और यहाँ पे जूओस्पोर बनेंगे, कहाँ बनेंगे, जूओस्पोरेंजिया के अंदर बनेंगे। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होती है यहाँ पे सेक्स सेल बनेंगे एंड आइसोगैमस होगी, आइसोगैमस भी हो सकती है, एन आइसोगैमस भी हो सकती है और ओगैमस भी हो सकती है। एग्जाम्पल इसमें क्लाइडोमोनास, ठीक है, कप शेप क्लोरोप्लास्ट होता है, बॉल वैक्स, येलोथ्रिक्स, ठीक है, गर्डल शेप और स्पाइरोगेरा, ठीक है, एंड कारा जो होते हैं they are the example of green algae, they are the example of green algae, ठीक है। आप ये डायग्राम में भी देख सकते हैं ऊपर जो तीन एग्जाम्पल दे रखे हैं, बॉल बॉक्स, ठीक है, this is called as the, दो ही एग्जाम्पल है आपके बुक में, this is called as the Ulothrix जो कि फिलामेंटस है, ठीक है। अब आ जाओ ब्राउन एल्गे के पास। Member of Phaeophyceae are commonly known as ब्राउन एल्गे, ठीक है। और ये कहाँ पाए जाते हैं? ये मैरीन हैबिटेट में पाए जाएँगे, ठीक है। ये सिंपल भी हो सकते हैं। इनके they show great variation in size and form, they show great variation in size and form. They range from simple branched भी हो सकते हैं, ठीक है, और साथ में ये फिलामेंटस फॉर्म में भी हो सकते हैं। जैसे आपका फिलामेंटस कौन सा है, ठीक है, एक्टोपार्पस, एक्टोकार्पस जो है इसमें आता है, ठीक है। टू बहुत ही ज़्यादा ब्रांच फॉर्म में होते हैं, जैसे बड़े बड़े ट्री बना देंगे हमारे ओशन के नीचे, उसको बोलते हैं कैल्प। और कैल्प कौन बनाता है? मैक्रोसिस्टिस एंड नीरियोसिस्टिस होते हैं, इनकी हाइट हंड्रेड मीटर तक भी पहुंच सकती है, ठीक है। क्लोरोफिल कौन सा है? क्लोरोफिल ए है, सी है, कैरोटिनॉइड्स होते हैं और xanthophyll that is fucoxanthin present होता है, ठीक है। जेंथोफिल्स और कैरोटिनॉइड्स भी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। They vary in color from olive green to various shades of brown depending upon the xanthophyll pigment that is fucoxanthin जो होता है वो प्रेजेंट होता है कहाँ पे, इन देम। फूड जो होता है it is store as a complex carbohydrate, ठीक है, which may be in the form of laminarin और मैनिटोल की फॉर्म में होते हैं, ठीक है। वेजिटेटिव सेल के पास क्या होती है, सेलुलोजिक वॉल होती है, यूजुअली कवर आउटसाइड बाय ये जिलेटिनस कोटिंग ऑफ एल्जीन, ठीक है। और प्रोटोप्लास्ट कंटेन, यहाँ पे प्लास्टिड तो हैं लेकिन बहुत क्या है, centrally located vacuole and nucleus भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। और ये प्लांट बॉडी जो होती है ये सबस्ट्रेटम के साथ होल्ड फास्ट के द्वारा जो होती है ये अटैच होती है and has a stalk, the stipe and leaf like photosynthetic organ is called as the frond. यहाँ पे देख सकते हैं आप, ठीक है। ये जो है ऊपर आपके डायग्राम दे रखी है, ठीक है। ये जो है तीन एग्जाम्पल दे रखे हैं यहाँ पे। Number one is called as the hold fast, जो कि इसको अटैचमेंट में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Stipe and leaf like structure is called as the frond, इसको हम बोलते हैं, ठीक है। Hold fast, stalk and leaf like structure is called as the frond. या आप देख सकते हैं कि मतलब यहाँ पे तीन एग्जांपल दे रखे हैं। फर्स्ट एग्जांपल है लेमिनेरिया का, second is called as the Fucus from fucoxanthin and Dictyota जो है, मतलब ये तीन एग्जाम्पल दे रखे हैं आपके पास फियोफाइसी के, फियोफाइसी के तीन एग्जाम्पल दे रखे हैं, ठीक है। अब देखो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन कैसे हो रही है, ऑब्वियसली वही है, फ्रेगमेंटेशन है। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे हो रही है, बाई बाईफ्लैजिलेट जूस्पोर बन रहे हैं और पियर शेप भी हो सकते हैं, that are pear shape, very very important, and have two unequal laterally placed flagella, ठीक है। यहाँ पे दो अनइक्वल लेटरली प्लेस के होते हैं, फ्लैजेला प्रेजेंट होते हैं, ये भी आपने याद रखना है। सेक्सुअल में क्या होगा, आइसोगैमस, एनआइसोगैमस, ऊओगैमस और union of gamete may takes place in water और विद इन द ओगोनियम, और गैमीट्स जो होते हैं पायरीफॉर्म होते हैं and bear two laterally attached flagella. और कॉमन एग्जांपल क्या है, एक्टोकार्पस।
ठीक है, उसके बाद है डिक्टियोटा, लेमिनेरिया, सारागासम एंड फ्यूकस जो है कॉमन एग्जाम्पल हैं, फ्यूकस जो है कॉमन एग्जाम्पल हैं, ठीक है। उसके बाद है that is last is called as a Rhodophyceae. Member of Rhodophyceae जो होते हैं इनको हम क्या बोलते हैं, रेड एल्गे बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इनमें रेड पिगमेंट प्रेजेंट होता है, that is called as the R phycoerythrin in their body. और मेजोरिटी ऑफ रेड एल्गे जो होती है वो मैरीन होती है। क्यों? क्योंकि ये greater with greater concentration found in warmer areas में पाई जाती हैं। ये वेल लाइटेड रीजन में भी हो सकती हैं, surface and also great depth में भी ये पाई जा सकती हैं, लिटिल लाइट पेनिट्रेशन में भी। ये अच्छी लाइट वाली एरिया में भी हो सकती हैं और जहाँ पे लिटिल लाइट पेनिट्रेशन है वहाँ पे भी ये प्रेजेंट हो सकती हैं, ठीक है। और red thallus of most of red algae जो होते हैं ये क्या होता है, मल्टी सेलुलर होता है। Some of them have complex body organisation. Food जो होता है वो फ्लोरिडिन स्टार्च की फॉर्म में जो मतलब स्टोर होता है, that is similar to amylopectin and glycogen in structure. और ऑब्वियसली ये कैसे प्रोड्यूस करती है, फ्रेगमेंटेशन है। और इनके पास नॉन मोटाइल स्पोर बनते हैं and sexually by non motile क्या बनते हैं, गैमीट बनते हैं, ठीक है। और सेक्सुअल प्रोडक्शन कैसी है, वो गैमस टाइप की है, जिसमें पोस्ट फर्टिलाइजेशन डेवलपमेंट भी होती है। देखो ये जो है यहाँ पे इसका करेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि पोस्ट फर्टिलाइजेशन डेवलपमेंट भी यहाँ पे देखने को मिलती है। पॉलीसाइफोनिया इसका एग्जाम्पल है, Porphyra and Gracilaria and Gelidium जो होते हैं इसके ये कॉमन एग्जाम्पल देखने को मिलते हैं, कॉमन एग्जाम्पल जो मतलब देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है, ये कॉमन एग्जाम्पल देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये सारा क्या था, एल्गे के बारे में हमने डिटेल में स्टडी कर लिया है। अब, अब जो है, हेलो एवरीवन, हम स्टडी कर रहे थे एल्गे के बारे में, बीच में कनेक्शन कट होने की वजह से हमने कंप्लीट नहीं कर पाए, लेकिन एल्गे जो है उसके हमारे पास दो ही टॉपिक बचे हैं, ठीक है। हमने एल्गे के बारे में स्टडी कर लिया है, that is algae क्या होती है, जनरल करेक्टर हमने स्टडी कर लिए हैं, ठीक है। उसके बाद हमने क्लासिफिकेशन में क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी और रोडोफाइसी के बारे में भी डिटेल में स्टडी कर लिया है, ठीक है। अब हम कुछ ऐसी एल्गे पढ़ेंगे जो कि एडिशनल है, कि जो कि अनयूजुअल हैबिटेट में पाई जाती है, ठीक है। सबसे पहले आती है हेलोफिटिक एल्गे, ठीक है। Number one is called as halophytic algae, ऐसी एल्गे, ठीक है, जो कि सी वाटर में होती है। नॉर्मली सारी मैक्सिमम एल्गे तो आपकी मैरीन ही है, फ्रेश वाटर ही है, लेकिन कुछ ऐसी एल्गे है जो कि सेलीन सी वाटर में, सॉल्ट लेक में और हाई कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्ट को जो मतलब वो विदस्टैंड कर जाती है, जैसे क्लमाइडोमोनास, ठीक है। आपने सुना ही होगा क्लमाइडोमोनास जो होता है वो क्या है, इस टाइप की एल्गे होती है जो कि मतलब आपके सी वाटर में पाई जाती है, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। उसके बाद कुछ ऐसी एल्गे है जो कि प्लांट के ऊपर पाई जाती है, that is called as the epiphytic algae, ठीक है।
एपिफिटिक का मतलब क्या होता है? एपिफाइट, एपी मतलब ऊपर और फिटिक मतलब plant. Grow on the larger algae, ठीक है, एल्गे भी तो प्लांट ही है, ब्रायोफाइट के ऊपर, angiosperm के ऊपर, जैसे ओइडोगोनियम, ठीक है, इसमें आपका एक पढ़ेंगे जैसे एग्जांपल ओइडोगोनियम, इसमें एग्जांपल आ जाता है, ठीक है। और सेकंड जो है इसमें माइक्रोस्पोरा, ठीक है, माइक्रोस्पोरा, ठीक है, सेकंड एग्जांपल इसका जाता है माइक्रोस्पोरा जो होती है, ये कुछ ऐसे एल्गी हैं जो कि प्लांट के ऊपर पाई जाती हैं, ठीक है। तो number one is the halophytic, second one is the epiphytic. Epiphytic जैसे ओडोगोनियम जो होती है, माइक्रोस्पोरा जो होती है, ये attach to the largest species of the algae that is Vaucheria, Cladophora और राइजोक्लोरियम नाम के मतलब एल्गे के साथ ये पाई जाती है, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद एपिजोइक एल्गे है, ऐसी एल्गे जो कि एनिमल के ऊपर पाई जाती है, एपिजोइक एल्गे, जैसे इसमें आपने सुना ही होगा क्लेडोफोरा क्रिस्पेटा। क्लेडोफोरा क्रिस्पेटा जो होती है ये कहाँ पाई जाती है? ये आपकी पाई जाती है क्लेडोफोरा क्रिस्पेटा जो होती है, it is found on the epizoic on the snail shell, snail shell के ऊपर ये पाई जाती है, ठीक है। एंडोजोइक भी है, ऐसी एल्गे जो कि एनिमल के अंदर पाई जाती है, that is called as the endozoic, जैसे जलू जू क्लोरेला, ठीक है, जू क्लोरेला जो होती है कहाँ पाई जाती है? ये बहुत सारे मतलब प्रोटोजोन्स में या इनवर्टिब्रेट में पाई जाती है, ठीक है। उसके बाद एक और आती है पैरासिटिक, जो कि आपके टी लीव्स और कॉफ़ी लीव्स में क्या करती है, डिजीज कॉज करती है, नाम है उसका सिफेलरस, ठीक है। सिफेलरस जो होती है एक टाइप की जो है मतलब एल्गे जो कि पैरासाइट के रूप में पाई जाती है, सिफेल यूरोस जो होती है एक टाइप की एल्गे जो कि टी और कॉफ़ी लीव्स के ऊपर पाई जाती है और एक डिजीज कॉज करती है, उसका नाम है रेड रस्ट ऑफ टी या रेड रस्ट ऑफ कॉफ़ी, इसमें ये हम पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद है थर्मोफाइट्स, ये हॉट वाटर स्प्रिंग में पाई जाती है और ये हाई टेम्परेचर में भी सर्वाइव कर सकती है, ठीक है, due to absence of well organised nucleus, इसका नाम है ऑसिलेटोरिया ब्रेविस, ठीक है। ऑसिलेटोरिया जो होते हैं मतलब एक टाइप की जो है मतलब ये एल्गे है जो कि मतलब ऑसिलेटोरिया ब्रेविस जो होती है ब्रेव काम कर रही है, तो ये कहाँ पाई जाती है? ये हॉट वाटर में पाई जाती है, ये भी आपने याद रखना है। तो ये कुछ एडिशनल हमने चीज़ें देखी, ठीक है। तो मैंने क्या बताया कि आपकी कुछ ऐसी एल्गी होती है जो कि अनयूजुअल हैबिटेट में पाई जाती है, जैसे हेलोफिटिक है, क्लेमाइडोमोनास हमने पढ़ा, एपिफिटिक हमने पढ़ा जो कि प्लांट के ऊपर पाई जाती है, माइक्रोस्पोरा एंड उडोगोनियम, ठीक है। एपिजोइक जो हमने पढ़ी that is sloth cell के आपके जो स्लॉथ बियर के ऊपर भी पाई जाती है कई ऐसी, ठीक है। और साथ में जो मतलब स्नेल सेल के ऊपर जो है क्लेडोफोरा क्रिस्पेटा पाई जाती है। जू क्लोरेला जो होती है वो अंदर होती है, एंडोजोइक होती है। पैरासिटिक में सिफेलरस जो होती है मतलब रेड रस्ट और टी और कॉफ़ी प्लांटेशन में कॉज करती है। थर्मोफाइट में हमने पढ़ा कि ऑसिलेटोरिया ब्रेविस जो होती है मतलब यहाँ पे पाई जाती है, ठीक है। उसके बाद उसके बाद इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या होती है एल्गे की। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में हमने पढ़ चुके हैं, लेकिन आपकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में सबसे पहले आता है फूड के रूप में भी आपकी एल्गे जो मतलब यूज़ की जाती है। फूड के रूप में जैसे लेमिनेरिया है, पोरफायरा है, सारागासम जो होती है, ये सारी जो होती है फूड के रूप में यूज़ की जाती है, फूड के रूप में यूज़ की जाएगी, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। क्लोरेला भी आपकी सिंगल सेल प्रोटीन का काम करती है, फूड सप्लीमेंट के रूप में यूज़ की जाती है, आपने पढ़ा हुआ है। आपने ये भी पढ़ा कि फोटोसिंथेसिस में तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, क्यों? क्योंकि 50% ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है एल्गे के द्वारा ही फिक्स की जाती है। एल्जिनिक एसिड आपके जो ब्राउन एल्गे हैं, लेमिनेरिया है, मैक्रोसिस्टिस है, फ्यूकस है, डिक्टियोटा है, इनकी सेल वॉल के बाहर, सेलुलोज के बाहर जो होता है एल्जीन प्रेजेंट होता है, जो कि एक फाइकोक्लाइड प्रेजेंट होता है, फाइकोक्लाइड है, ठीक है, जिसमें यूज़ किया जाता है सिक्योरिटी ग्लासेस में, फिर फ्लेम प्रूफ प्लास्टिक्स में, इमल्सन वगैरह में। अगार अगार भी बनाया जाता है आपकी एल्गे से, ठीक है, that is Gracilaria gelidium जो होती है बहुत इंपॉर्टेंट है। कैराग्रीन जो है मतलब ये भी रेड एल्गे से ही ऑब्टेन की जाती है, कैराग्रीन, कैराग्रीन भी भले ही नाम में ग्रीन है, ठीक है, कैराग्रीन, कैरागीन बोल दो इसको नॉर्मली, कैरागीन जो होती है रेड एल्गे, जैसे कॉन्ड्रस नाम की जो एल्गे होती है वो रेड एल्गे है, जिससे हमें कैराग्रीन, कैरागीन मिलता है। कैरागीन जो होता है इसको farm, pharmaceutical emulsifier, cleansing agent में, लेदर और ब्रूइंग इंडस्ट्री में भी यूज किया जाता है, ठीक है। और बहुत सारे रेड एल्गे है जो कि आपकी मेडिसिन में भी यूज़ की जाती है, जैसे कोरेलिना, ठीक है, कोरेलिना जो होती है रेड एल्गे है, जो कि आपकी कोरेलिना जो है it is red algae, ठीक है, कोरेलिना is red algae, ठीक है, जिसको हम मेडिसिन के रूप में यूज़ किया जाते हैं। ये बर्म इन्फेक्शन को, को क्या करती है, क्योर करती है, ठीक है। लेमिनेरिया और इवन एस्कोफाइलम जो होती है इसके पास एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी होती है। एस्कोफाइलम जो है, एस्कोफाइलम और लेमिनेरिया तो आप जानते ही हैं, ये ब्राउन एल्गे हैं दोनों, ठीक है, और लेमिनेरिया जो होती हैं ये एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ठीक है, और इवन ग्रीन एल्गे से भी बहुत सारी हमें एंटीबायोटिक देखने को मिलती है। तो ये कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन थी एल्गे के बारे में। और आपको पता ही है स्टडी ऑफ एल्गे जो होती है उसको हम क्या बोलते हैं, फाइकोलॉजी बोलेंगे, ठीक है। और एल्गे जो होते हैं ये नॉन एम्ब्रियोफाइट हैं, इनमें एम्ब्रियो नहीं बनता है। जैसे हम हायर ऑर्गेनिज्म है, आप ह्यूमन में ही ले लो, एम्ब्रियो बनता है, लेकिन आपके हायर प्लांट होते हैं वहाँ पे भी एम्ब्रियो बनता है, डाइकोट एम्ब्रियो, मोनोकोट एम्ब्रियो, ठीक है। तो बोलने का मतलब क्या है, इनमें कोई एम्ब्रियो नहीं बनता है, ये नॉन एम्ब्रियोफाइट्स होते हैं ये। एंड इनके जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं वो नॉन जैकेटेड होते हैं, नॉन जैकेटेड होते हैं और यूनिसेलुलर होते हैं। इसमें एक रेड एल्गे है, ठीक है, that is called as the Batrachospermum, ठीक है, बैट्रेको स्पर्मम, ठीक है, ये आपने याद रखनी है, बैट्राकोस्पर्मम जो होती है एक टाइप की रेड एल्गे है, ठीक है। और इसमें क्या होता है, ये fresh water filamentous rhodophycean algae है, जिसको फ्रॉग स्पॉन एल्गा बोला जाता है, फ्रॉग स्पॉन एल्गा भी बोला जाता है, ठीक है। और जैसे लेमिनेरिया की कुछ ऐसे स्पीसीज है जो कि आपके क्या बोलते हैं, ब्राउन एल्गे में आती हैं, उनको हम डेविल्स अपॉर्न बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डेविल्स अपॉर्न हम बोलते हैं, ठीक है, डेविल अपॉर्न हम बोलेंगे, ठीक है। और आपकी अगर एल्गे में देखा जाए तो एल्गे में मैक्रोसिस्टिस सबसे बड़ी एल्गे है, लार्जेस्ट है, ठीक है। और स्पाइरोगायरा को हम पॉन्ड स्कम भी बोलते हैं, पॉन्ड स्कम भी बोलते हैं, ठीक है, पॉन्ड सिल्क भी बोलते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसके फिलामेंट जो होते हैं शाइन होते हैं, क्योंकि इसमें शाइन करते हैं क्योंकि म्यूसिलेज प्रेजेंट होता है, ये आपने याद रखना है। क्लियर आपको बात होनी चाहिए, ठीक है। हमने जो है थे, आपके जो मतलब थैलोफाइटा या एल्गे को हमने कंप्लीट स्टडी कर लिया है, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे ब्रायोफाइट, ठीक है। देखो ब्रायोफाइट को नॉर्मली क्या होता है, bryophytes होते हैं उनको हम एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये ऐसे एरिया में पाए जाते हैं जहाँ पे वाटर भी होगा और साथ में लैंड भी होगी, ठीक है। ये ड्यूल हैबिटेट में पाए जाते हैं, जैसे एम्फीबियंस होते हैं वो ड्यूल हैबिटेट में पाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी फर्टिलाइजेशन के लिए, गैमेट ट्रांसपोर्ट के लिए करने के लिए वाटर की इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है, इसलिए they are called as the amphibian of plant kingdom, ठीक है। ये यूजली कहाँ होते हैं, डैम्प और आपके शेडी लोकेलिटीज़ में पाए जाते हैं, और ये प्लांट सक्सेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। देखो कैसे कैसे इसको समझना है हमने, ठीक है। ब्रायोफाइट इंक्लूड वेरियस मॉसेज आती हैं इसमें, लीवरवर्ट हम आए पढ़ेंगे इसमें, ठीक है। That are found commonly in the moist shady areas in hills में पाए जाएंगे, ठीक है। मार्केंशिया का डायग्राम दे रखा है, फ्यूनेरिया का डायग्राम दे रखा है, और इवन स्फेगनम का भी डायग्राम आपको दे रखा है, ठीक है। बोलते कि ब्रायोफाइट को हम क्या बोलते हैं, एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, they are called as the amphibian of plant kingdom because these plant can live in soil, ठीक है। ये सॉइल में तो रह सकते हैं but dependent on water for sexual reproduction. और ये कहाँ होते हैं, they usually occur in damp, humid and shaded localities में होते हैं, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं प्लांट सक्सेशन में। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं succession on bare rock and soil में, बहुत इंपॉर्टेंट रोल ये प्ले करते हैं, ठीक है। अब देखो प्लांट जो बॉडी है ब्रायोफाइट की वो ज़्यादा डिफ्रेंशिएटेड है एज देन द एल्गे. देखो एल्गे को हम क्या बोलते हैं, सिंपल थैलोफाइट बोल रहे थे, थैलस बोल रहे थे। क्यों? क्योंकि ना ही उनमें रूट प्रेजेंट थी, ना ही उनमें स्टेम प्रेजेंट थी। लेकिन अगर देखा जाए ब्रायोफाइट को कंपेयर किया जाए ना एल्गे से, तो ये ज़्यादा डिफ्रेंशिएटेड है, ठीक है। ये थैलस लाइक तो है, इट इज़ थैलस लाइक भी है, प्रोस्टेट और इरेक्ट भी हो सकती है, और ये सबस्ट्रेटम के साथ अटैच्ड होते हैं। अगर ये देखो ये एल्गे जो होते हैं ना, ये सॉरी bryophytes होती हैं, अटैच्ड होते हैं सबस्ट्रेटम के द्वारा, किसके थ्रू, यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर राइजॉइड के थ्रू, ठीक है। राइजॉइड्स होते हैं, दे आर नॉट रूट. इसमें भी true root, true stem, true leaves absent है, लेकिन root like, stem like, leaf like structure present होते हैं, that is called as the rhizoid. Rhizoid को हम क्या बोलते हैं, रूट लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, जो कि यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं और मल्टी सेलुलर भी हो सकते हैं। They lack true root, stem and leaves, और they may, may have root like, leaf like, stem like structure. और मेन प्लांट बॉडी क्या होती है, आपकी जो मेन प्लांट होती है, बॉडी जो होती है ब्रायोफाइट की, वो क्या है, वो हैप्लॉइड होती है। जैसे हम है ना, हम डिप्लॉयड है।
लेकिन ब्रायोफाइट की जो मेन प्लांट बॉडी क्या होती है, हैप्लॉइड होती है, ठीक है। और देखो यहाँ पे, यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, इट प्रोड्यूस गैमेट, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, गैमेटोफाइट बोलते हैं, ठीक है। ये गैमेट बनाएगी और गैमेट जो बनेंगे वो एक स्पेसिफिक, अ, सेक्स ऑर्गन में बनेंगे, that is male sex organ is called as the antheridium and female sex organ is called as the archegonium, ठीक है। तो sex organ in bryophyte are multicellular हैं, लेकिन एल्गे में क्या थे, कोई सेक्स ऑर्गन नहीं थे, अगर थे तो वो यूनिसेलुलर थे, नॉन जैकेटेड थे, ठीक है। एंड और उसको हम क्या बोलेंगे, एंथ्रीडियम बोलेंगे। दे प्रोड्यूस बाईफ्लैजिलेट, ये क्या बनाते हैं, बाईफ्लैजिलेट जो है और फीमेल सेक्स ऑर्गन जो होती है उसको हम क्या बोलेंगे, आर्किगोनियम बोलेंगे, और ये प्रोड्यूस करेगा सिंगल एग बोला। एंथेरोजॉइड्स होते हैं, they are released into water, आया जो इसका वाटर का काम, where they come in contact with archegonium, और एंथेरोजॉइड्स होते हैं फ्यूज हो जाते हैं, जाइगोट बनाते हैं, और जाइगोट जो होता है वो रिडक्शन इसमें हो जाती है, और इमीडिएटली जो होता है वो zygote do not undergo reductional division immediately, लेकिन क्या करता है जाइगोट आगे चल के जो है वो स्पोरोफाइट बनाता है, और स्पोरोफाइट में क्या होता है, ये sporophyte very very important is not free living, ये फ्री लिविंग नहीं है, ये किसके ऊपर डिपेंड है, अपने फूड के लिए, नरिशमेंट के लिए जो है गैमेटोफाइट के ऊपर, अ, मतलब डिपेंड होता है, ये पैरासाइट होता है गैमेटोफाइट के ऊपर। तो sporophyte is not free living but attach to the photosynthetic gametophyte and derive nourishment from it. और some cell of the sporophyte जो होते हैं उनमें क्या होता है कि मतलब डिवीजन होगा और मियोसिस होगी तो क्या बनेंगे, स्पोर बनेंगे। फिर स्पोर ऑब्वियसली मियोसिस से बने तो हैप्लॉइड होते हैं और ये जर्मिनेट कर जाते हैं तो क्या बनाते हैं, ये गैमेटोफाइट बनाएंगे। फिर वही एक साइकिल है, तो क्या होगा अगर इस साइकिल को रिप्रेजेंट करूँ ना मैं, जैसे गैमेटोफाइट है, गैमेटोफाइट के ऊपर क्या होगा, मेल गैमेट भी बनेगा और फीमेल गैमेट भी बनेगा। जब ये पानी के थ्रू क्या होंगे, ट्रांसपोर्ट होंगे, वहाँ पे फ्यूज होंगे तो जाइगोट बनेगा। जाइगोट क्या करेगा, वो स्पोरोफाइट बनाएगा। जाइगोट क्या करेगा, वो स्पोरोफाइट बनाएगा। स्पोरोफाइट के अंदर क्या होते हैं, वैसे स्पोरोफाइट के तीन पोर्शन होते हैं, फूट, सीटा और कैप्सूल। और कैप्सूल के अंदर जो होते हैं वो स्पोर मदर सेल होते हैं, उनमें मियोसिस होती है तो क्या बनता है, स्पोर बनता है, ठीक है। मियोसिस होगी, स्पोर बने, स्पोर जो वो हैप्लॉइड होते हैं और स्पोर जब जनरेट करेंगे तो क्या बनाएंगे, गैमेटोफाइट बनाएंगे। ये साइकिल चलता रहेगा। गैमेटोफाइट, गैमेटोफाइट क्या करेंगे, मेल गैमेट बनाएंगे, फीमेल गैमेट बनाएंगे, जाइगोट बनेगा, स्पोरोफाइट बनेगा, स्पोर बनेंगे, गैमेटोफाइट बनेगा, ये साइकिल चलता रहेगा। इसलिए और याद यहाँ पे बात रखने की क्या याद जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पे मेल गैमेट और फीमेल गैमेट जो होते हैं स्पेसिफिक सेक्स ऑर्गन में बनते हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं, एंथ्रीडिया एंड आर्किगोनिया। और एंथ्रीडिया क्या बनाएगा, बाईफ्लैजिलेट एंथेरोजॉइड, जिसको मेल गैमेट बोलेंगे और फीमेल गैमेट को हम एक्सेल बोलेंगे। दोनों फ्यूज करेंगे। पानी इंपॉर्टेंट है, स्पोरोफाइट डिप्लॉयड है, लेकिन वो पैरासाइट के रूप में वो डिपेंड है किसके ऊपर, गैमेटोफाइट के ऊपर वो डिपेंड है अपने नरिशमेंट के लिए, ठीक है। इस तरह ये बनते चले जाएंगे, ठीक है।
अब देखो यहाँ पे bryophytes होते हैं, ठीक है, bryophyte in general are little economic importance, इनकी जो है मतलब बहुत ही कम इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है, लेकिन ये क्या करते हैं, इसके चार फंक्शन आपने याद रखने हैं। ये सॉइल इरोजन को प्रिवेंट करते हैं, क्योंकि आपकी bryophytes होते हैं ये मॉसेस की फॉर्म में भी होते हैं। मॉसेस होती हैं एक थिक मैट बना देती है सॉइल के ऊपर, जैसे ही बारिश होगी, हैवी रेन होगी तो आपकी जो है मतलब सॉइल इरोजन को प्रिवेंट करेंगे। सॉइल फॉर्मेशन में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, वाटर रिटेंशन में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, और इनको ईंधन के रूप में भी यूज़ किया जाता है, जिसको हम स्फैग्नम इसमें हम पढ़ते हैं, ठीक है। तो bryophytes होते हैं they are of little economic importance, लेकिन mosses provide food for herbaceous mammal, ठीक है, ये जो होते हैं फूड प्रोवाइड करते हैं फॉर हर्बेशियस मैमल, जैसे बर्ड्स एंड अदर एनिमल के लिए, बर्ड्स एंड अदर एनिमल के लिए फूड प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। स्पीसीज ऑफ स्फैग्नम जो होती है, जैसे एक मॉस है, स्फैग्नम जो होती है, it is called as a peat moss, peat moss जो कि प्रोवाइड पीट द ईंधन प्रोवाइड करती है, that have been long been used for fuel के रूप में इसको यूज़ किया जाता है, और इसको पैकिंग मटेरियल के रूप में भी यूज़ किया जाता है फॉर लिविंग मटेरियल, because ये होल्ड कर सकते हैं वाटर को, ये वाटर को होल्ड कर सकते हैं, ठीक है। मॉसेज अलॉन्ग विद लाइकन, ये जो होती हैं फर्स्ट पायोनियर हैं जो किसी रॉक को जो मतलब क्या करते हैं कोलोनाइज करते हैं, सक्सेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, और ये decompose rock making the substrate suitable for growth of higher plant. Since mosses जो होती हैं डेंस मैट बनाते हैं सॉइल के ऊपर, ये जो है मतलब फॉलिंग रेन को सॉइल इरोजन प्रिवेंट करते हैं, इसलिए हम क्या करते हैं सॉइल इरोजन में इनका का रोल प्ले करते हैं, सॉइल फॉर्मेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, वाटर को रिटेंशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, और पीट में भी ये हमें ईंधन भी प्रोवाइड करते हैं, that is called as a peat moss is called as a sphagnum, ठीक है। और मॉसेज होते हैं लाइकन के साथ जो होते हैं ये इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस भी शो करते हैं। क्यों? क्योंकि ये आपने पढ़ा होगा, जब आपने सक्सेशन के बारे में स्टडी किया होगा तो उसमें आपने, अ, जिरात सक्सेशन पढ़ी होगी, तो वहाँ पे लिखा होगा लाइकन एंड मॉसेज होते हैं पहले ही कोलोनाइज करते हैं रॉक को, उसको डिग्रेड करते हैं, उसको विदर करते हैं, उसको सॉइल पार्टिकल के अंदर चेंज करते हैं और हायर प्लांट की ग्रोथ में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो ये आपने याद रखना है, ठीक है। ये ग्रेट, ग्रेट इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस के हैं ये, ठीक है। अब देखो ब्रायोफाइट को हम वैसे तो तीन भागों में डिवाइड करते हैं। ब्रायोफाइट को number one is called as the hepato, Hepaticopsida, Hepaticopsida, ठीक है। उसके बाद सेकंड आता है एंथोसिरोप्सिडा, ठीक है, एंथोसिरोप्सिडा, ठीक है। एंड थर्ड आता है आपका that is called as, that is called as the uh, that is called as the Bryopsida, ठीक है, ब्रायोप्सिडा, ठीक है, आपने याद रखना ब्रायोप्सिडा तीन है, ठीक है, एंथ, हेपेटिकोप्सिडा, ठीक है, एंथोसिरोप्सिडा और ब्रायोप्सिडा। हेपेटिको को हम क्या बोलते हैं, देखो इनको कैप्सूल के बेसिस के ऊपर रखा गया है। कैप्सूल का स्ट्रक्चर कैसा है, अगर कैप्सूल का स्ट्रक्चर जैसे मैंने पढ़ा कैप्सूल के तीन पार्ट होते हैं, सॉरी स्पोरोफाइट के तीन पार्ट होते हैं, स्पोरोफाइट का स्ट्रक्चर कैसा है, अगर वो लीवर सा लाइक है तो उसको हेपेटिकोप्सिडा बोल दो, अगर वो हॉर्न की तरह है तो उसको हम हॉर्न what बोल देते हैं, और अगर वो मॉसिस बना रहे हैं तो that is called as the mosses या ब्रायोप्सिडा, ठीक है। हेपेटिकोप्सिडा को हम लीवर what भी बोलते हैं और आपके एंथ्रोसिरोप्सिडा को हम हॉर्न what बोलते हैं और ब्रायोप्सिडा को हम मॉसिस बोलते हैं। लेकिन आपकी एनसीईआरटी इसको दो में डिवाइड करती है, लीवर what and mosses में ही, ठीक है। अब लीवर what कैसे होगा, देखो कैसे।
कि लीवर वॉट में क्या होगा, है तो मेल प्लांट बॉडी क्या होगी, मेन प्लांट बॉडी तो गैमेटोफाइट ही है। इसमें मार्केंसिया हम पढ़ते हैं, मार्केंसिया इसका एग्जांपल है, रिसिया रिक्सिया जो इसका एग्जांपल है। मेल प्लांट बॉडी कैसी है, यहाँ पे मार्केंसिया दिया हुआ है। मार्केंसिया में क्या होता है, ये डायोसिस कंडीशन देखी गई है, ठीक है। मेल प्लांट बॉडी क्या होगा, यहाँ पे देख लो, यहाँ पे मेन प्लांट बॉडी में दो है, मेल अलग होगा फीमेल अलग होगा, और मेल के अंदर जो होंगे मेल गैमेट बनेंगे किसके अंदर, एंथ्रीडियम के अंदर है, तो गैमेटोफाइट ही, हैप्लॉइड ही पूरी बॉडी, ठीक है। अब जब सेम काम वही हो रहा है कि वहाँ पे गैमेट बन रहे हैं, मेल गैमेट बनेगा, एंथेरोजॉइड होगा, बाइफ्लैजिलेट होगा, वो एक स्पेसिफिक ब्रांचेस के ऊपर बनता है, उसको हम बोलते हैं एंथ्रीडियोफोर। इनके अंदर एंथ्रीडिया होता है, एंथ्रीडिया क्या करेगा, एंथेरोजॉइड बनाएगा, ठीक है। उसी तरह आर्कीगोनियोफोर वाली ब्रांचेस होगी, आर्कीगोनिया होगा और इसके अंदर एग सेल होगा, दोनों फर्टिलाइज करेंगे, जाइगोट बनेगा, जाइगोट डेवलप करेगा, स्पोरोफाइट बनाएगा, और स्पोरोफाइट के तीन पार्ट होते हैं, फूड सीटा कैप्सूल, और कैप्सूल के अंदर जो होते हैं मतलब आपके स्पोर मदर सेल होते हैं, प्रोड्यूस करेंगे, स्पोर बनेंगे, गैमेटोफाइट बनता चलेगा। एग्जाम्पल है मार्केंसिया। तो ये आपका ये लिखा हुआ है कि यहाँ पे क्या होता है, लीवर वॉर्ट्स होते हैं, ये कहाँ होते हैं, usually moist and shady, obviously वही है कि शेडी हैबिटेट में पाए जाते हैं, बैंक ऑफ स्ट्रीम में, मार्शी ग्राउंड में, डैम सॉइल में, बार्क ऑफ ट्री में, डीप इन द वुड में। और प्लांट बॉडी जो होती है कैसी होती है, थैलोइड होती है, थैलर लाइक थैलस होता है, थैलस होता है डोर्सीवेंट्रल होता है, लीफ लाइक होता है, ठीक है, जो कि सबस्ट्रेट के द्वारा अटैच होता है बाई यूनिसेलुलर राइजॉइड, ठीक है। Leafy member of tiny leaf like appendage जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं in two row on the stem like structure. और असेक्सुअल कैसे होगी, ये फ्रेगमेंटेशन के थ्रू भी हो सकती है। थैलस अगर फ्रेगमेंट में टूट गया तो एक जो फ्रेगमेंट जो होगा नया थैलस बना सकता है। और एक स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर बनते हैं, उनको बोलते हैं जीमे। जीमे जो होते हैं क्या होते हैं, ये जीमे जो होते हैं ये या गीमे या जीमे ग्रीन होते हैं, मल्टी सेलर होते हैं, असेक्सुअल बड हैं, ये बड हैं which develop on the small receptacle, एक स्पेसिफिक ब्रांच में बनते हैं और एक उसको बोलते हैं जीमे कप में होते हैं, और located on the dorsal surface of the thallus. और जी जी में जैसे ही अलग हो जाएंगे पेरेंट बॉडी से, ये नया प्लांट जो है बना सकते हैं। और ड्यूरिंग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होगा, मेल एंड फीमेल ऑर्गन जो होते हैं वो स्पेसिफिक डिफरेंट थैलस, दो अलग है, मेल अलग है, फीमेल प्लांट अलग होगा, ठीक है, थैलस के ऊपर बनेगा। और फिर क्या होगा, इसमें गैमेट बनेंगे, गैमेट फ्यूज करेंगे, स्पोरोफाइट बनाएगा, स्पोरोफाइट पूरा का पूरा गैमेटोफाइट के ऊपर ही डिपेंड है, ठीक है। और ऑब्वियसली फूड सेटा कैप्सूल उसमें होते हैं, और आफ्टर मियोसिस स्पोर्स होते हैं प्रोड्यूस होंगे, और स्पोर क्या करेंगे, जर्मिनेट कर जाएंगे to produce free living gametophyte, ये गैमेटोफाइट बन जाएगा आपका। इसमें एग्जाम्पल है आपका रिक्सिया एंड मार्केंसिया जो है एग्जाम्पल है आपका, ठीक है। उसके बाद है मोसिस। देखो मोसिस का क्या है कि इसमें भी प्रीडोमिनेंट स्टेज की होगी लाइफ साइकिल की गैमेटोफाइट ही है, इसमें भी प्रीडोमिनेंट स्टेज की होती है गैमेटोफाइट ही है। और गैमेटोफाइट जो है ना इसमें इंपॉर्टेंट है, इसमें गैमेटोफाइट में दो स्टेजेस हैं। नंबर फर्स्ट स्टेज को हम बोलते हैं प्रोटोनीमा। पहली स्टेज को हमने क्या बोल दिया? प्रोटोनीमा। तो याद रखना कि प्रोटोनीमा स्टेज कहाँ पाई जाती है? मॉसिस में पाई जाती है। इसमें जो पहली स्टेज है that is called as a protonema, ठीक है। एंड प्रोटोनीमा स्टेज जो होती है वो स्पोर से बनती है। डायरेक्टली स्पोर जब जर्मिनेट करता है तो क्या बनाता है? प्रोटोनीमा बनाता है, ठीक है। और प्रोटोनीमा कैसी है? क्रीपिंग है, ग्रीन है, ब्रांच्ड है और फिलामेंट शेप है, ठीक है। फिर प्रोटोनीमा आगे चल के डिवाइड हो जाती है किसमें? सेकेंडरी स्टेज या सेकंड स्टेज को बोलते हैं लीफी स्टेज, ठीक है। लीफी स्टेज हम बोलेंगे, ठीक है। और लीफी स्टेज होती है डेवलप कहाँ से करती है? फ्रॉम सेकेंडरी प्रोटोनीमा, ठीक है। ये जो लीफी जनती है पहले प्रोटोनीमा बनेगी, ये आगे चल के सेकेंडरी प्रोटोनीमा बनाएगी और सेकेंडरी फिर क्या बनाएगी? लीफी स्टेज बनाएगी। और इसमें क्या होता है? अपराइट ब्रांचेस देखने को मिलती है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे बनाए हुए डायग्राम आपकी जो है मतलब ये अपराइट ब्रांचेस होगी देखने को। स्लेंडर एक्सिस इसमें क्या होते हैं? लीव्स प्रेजेंट होते हैं, लीव्स होते हैं, ये जो होते हैं they are attached, ठीक है, टू स्टेम में। देखो यहाँ पे लीव्स होते हैं, अरेंज होते हैं, और ये जो है, ये जो है मतलब ये राइजॉइड कैसी है? मल्टी सेलर है यहाँ पे, they are attached to soil through multi cellular and branch rhizoid. और इसी स्टेज के ऊपर क्या होते हैं? सेक्स ऑर्गन जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और यहीं पे क्या है, आप देख सकते हैं कि मतलब यहीं पे क्या है, मतलब आपके मेल और गैमेट बनेंगे, फीमेल गैमेट बनेंगे, कहाँ बनेंगे? स्पेसिफिक ब्रांचेस में बनेंगे, उनको हम एंथ्रीडियम बोलेंगे, आर्किगोनियम बोलेंगे। और एंथ्रीडिया जो होता है वो मेल गैमेट बनाएगा, आर्किगोनिया जो होता है फीमेल गैमेट बनाएगा, दोनों फ्यूज करेंगे और क्या बनाएंगे? जाइगोट बनेगा। जाइगोट क्या करेगा? डेवलप करेगा किसमें? स्पोरोफाइट में। स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट के तीन पोर्शन होते हैं, ये आपके कैप्सूल दे रखा है, फूट, ठीक है, सिट एंड कैप्सूल। कैप्सूल के अंदर क्या होते हैं? स्पोर मदर सेल प्रेजेंट होते हैं, और स्पोर मदर सेल्स क्या करते हैं? मियोसिस करेंगे और क्या बनाएंगे? स्पोर बनाएंगे। और स्पोर जब जनरेट करेगा तो दोबारा वही protonema, primary protonema, secondary protonema and leafy stage. Leafy stage पे दोबारा गैमेट बनाएगी, वो साइकिल चलता रह जाएगा, ठीक है। और ये आपका एग्जांपल दे रखा है स्पेगनम का, डी जो एग्जांपल ऑफ स्पेगनम है और सी जो एग्जांपल है आपका फ्यूनेरिया का, ठीक है। और इसमें एक और आता है पॉलीट्राइकम जो होता है, it is the example of moss. अब देखो यहाँ पे कैसे लिखा हुआ है कि predominant stage of life cycle of moss is gametophyte है, ठीक है। दो स्टेज होती है, first stage is called as a protonema stage, जो कि स्पोर्स डायरेक्टली क्या करती है? जर्मिनेट करती है। इट इज क्रीपिंग है, ग्रीन है, ब्रांच्ड है और फ्रिक्वेंटली कैसी है? फिलामेंटस स्टेज होती है। और सेकंड स्टेज कैसी होती है? लीफी स्टेज है, which develop from the secondary protonema as a lateral bud, as a lateral bud. They consist of upright slender axis bearing spirally arranged leaf होती हैं। They are attached to the soil through multicellular and branched rhizoid और this stage bear sex organs. और यहाँ पे फ्रेगमेंटेशन हो रही है, बडिंग हो रही है, ठीक है, किसमें? इन द सेकेंडरी प्रोटोनीमा में। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या हो रहा है? सेक्स ऑर्गन एंथ्रीडिया और आर्किगोनिया जो होते हैं प्रोड्यूस होते हैं at the apex of the leafy shoot, ठीक है। आफ्टर फर्टिलाइजेशन जो होता है जाइगोट किसमें डेवलप हो जाएगा? स्पोरोफाइट में, जिसमें फूट है, सिटा है, कैप्सूल है। और स्पोरोफाइट जो होता है वो more elaborate than the liverwort से ज़्यादा स्पोरोफाइट जो होता है वो ज़्यादा इलेबोरेट होता है, ठीक है। इसमें कोलुमेला स्टेज प्रेजेंट होती है, ठीक है। कैप्सूल कंटेन स्पोर, और स्पोर जो होते हैं ये फिर क्या बनाते हैं, मियोसिस से बनते हैं। और ये जो होते हैं the mosses have elaborate mechanism for spore dispersal. और कॉमन एग्जांपल जो है फ्यूनेरिया है, पॉलीट्राइकम है और स्फेगनम जो है इसमें हम स्टडी करते हैं, ठीक है। अब इसमें स्टडी ऑफ ब्रायोफाइट को हम क्या बोलते हैं, ब्रायोलॉजी बोलते हैं, ठीक है। स्टडी ऑफ ब्रायोफाइट को हम क्या बोलेंगे, ब्रायोलॉजी बोलेंगे। टॉलेस्ट ब्रायोफाइट कौन सा है, डॉसोनिया, ठीक है। डॉसोनिया जो है मतलब ये टॉलेस्ट है, जिसकी हाइट कितनी होती है, 70 सेंटीमीटर होती है, ठीक है। पॉलीट्राइकम जो आपने मॉसेज में पढ़ा, इसको हम हेयर कैप मॉस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पॉलीट्राइकम को हम hair cap, hair cap moss भी बोलते हैं। और स्फेगनम को हम पीट मॉस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, peat moss and also known as famine food. क्या बोलते हैं इसको हम, फेमाइन, फेमाइन फूड भी बोलते हैं, ठीक है। फेमाइन जानते हो क्या होता है, फेमाइन, फेमाइन फूड जो है इसको भी बोला जाता है, आपने याद रखना है, ठीक है। तो बोलने का मतलब क्या था, अगर हम ब्रायोफाइटा को अगर देखें तो उसकी मेन प्लांट बॉडी क्या थी, गैमेटोफिटिक थी, ठीक है। इसमें हमने दो चीज़ें पढ़ी, आपका लीवर वॉट पढ़ा और आपका जो मतलब हॉर्न वॉट पढ़ा। लीवर वॉट में क्या हमने पढ़ा कि यहाँ पे गैमेटोफाइट तो हैं, अब ये गैमेटोफाइट क्या करेंगे, गैमीट बनाएंगे, माइटोसिस से बनाएंगे क्योंकि हैप्लॉइड है, ठीक है। अब यहाँ पे स्पेसिफिक ब्रांचेज होती है जहाँ पे गैमेट बनता है, उन ब्रांचेज को हम क्या बोलेंगे, एंथ्रीडियम जो कि मेल गैमेट बनाएगी, ठीक है, और आपकी आर्किगोनियम जो कि उसको हम क्या बोलेंगे, फीमेल गैमेट बनाएगी। एंथ्रीडियम जो होते हैं बाइफ्लैजिलेट गैमेट बनाएगा एंथेरोजॉइड, और आर्किगोनियम के अंदर क्या होता है, एग सेल प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब ये दोनों फ्यूज़ करेंगे तो जायगोट बनाएगा, उस फ्यूज़न के लिए पानी की बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता ही है, ठीक है। अब फर्टिलाइजेशन होगी तो जायगोट बनेगा, जायगोट किसमें डेवलप हो जाएगा, आपके स्पोरोफाइट में। और स्पोरोफाइट अलग नहीं बनेगा, वो आपके गैमेटोफाइट के ऊपर डेवलप है, वो गैमेटोफाइट के ऊपर अटैच्ड है, ठीक है। वो उससे नरिशमेंट ले रहा है क्योंकि वो नॉन फोटोसिंथेटिक है, तभी तो उसको नरिशमेंट चाहिए, ठीक है। तो इसमें तीन पार्ट होते हैं, फूट, सिटा, कैप्सूल, और कैप्सूल के अंदर होते हैं spore mother cell. Spore mother cells क्या करते हैं, मियोसिस होगी और ये क्या बनाते हैं, स्पोर बनाएंगे, और स्पोर क्या करेगा, गैमेटोफाइट बनाएगा, ठीक है। ये कई बार आपके मॉसेज में स्पोर क्या करेगा, प्रोटोनिमा बनाएगा, primary protonema, secondary protonema, and वो आगे लीफी शूट में चेंज हो जाएगा, ठीक है। ये आपने याद रखना है, ठीक है। उसके बाद है टेरिडोफाइट, ये भी क्या है, इनको हम ट्रैकियोफाइट भी बोलते हैं, ठीक है, ट्रैकियोफाइट में भी आते हैं। अब यहाँ पे pteridophytes होते हैं, इसमें आते हैं आपके हॉर्स टेल एंड फर्न, जो भी आएंगे सारे इसी में ही आते हैं, ठीक है। pteridophytes होते हैं, they are used for medicinal purposes, और इनको हम क्या बोलते हैं, ये सॉइल बाइंडर होते हैं। जानते हो क्या होता है सॉइल बाइंडर्स, ठीक है, ये सॉइल को बाइंड करके रखते हैं। और ये जो है ऑर्नामेंटल प्लांट के रूप में भी ग्रो किए जाते हैं, they are also grow as ornamental plant. Evolutionary very very important, evolutionary जो होते हैं they are the first terrestrial plant to possess vascular tissue, xylem and phloem.
ये क्या होते हैं, फर्स्ट प्लांट होते हैं जिनमें कि आप देखा गया था जाइलम एंड फ्लोएम। आपने जाइलम पढ़ा होगा, फ्लोएम पढ़ा होगा। जाइलम के कितने एलिमेंट होते हैं, चार होते हैं, xylem tracheid, xylem vessel, xylem parenchyma, xylem fibre. वैसे phloem parenchyma, phloem fibres, companion cells and, uh, sieve tube element, ठीक है, ये आपने पढ़े होंगे। तो ये पहले प्लांट थे जहाँ पे जाइलम और फ्लोएम जो होते हैं मतलब डेवलप होते हैं। They are the first terrestrial plant to possess vascular tissue. बल्कि आपके एल्गे में, ब्रायोफाइट में ऐसी चीज़ें नहीं देखी गई, आपके एल्गे में, ब्रायोफाइट में ऐसी चीज़ें नहीं देखी गई थी। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या है जिनमें जाइलम और फ्लोएम देखा गया था, ठीक है। You help, you shall study more about this xylem phloem के बारे में हम पढ़ेंगे जब हम एनाटॉमी पढ़ेंगे, ठीक है। एनाटॉमी में हम जब मॉर्फोलॉजी पढ़ेंगे, ठीक है। pteridophytes होते हैं, they are cool damp shady places में पाए जाते हैं, ठीक है। Though some may flourish well in sandy soil condition में, ऐसा नहीं कि मतलब ये आपके केवल और केवल ये कूल डैम्प शेडी प्लेसेस में पाए जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो कि आपकी सैंडी कंडीशंस में भी फ्लरिश कर सकते हैं, ठीक है। इन टेरिडोफाइट में क्या है, देखो आपने ब्रायोफाइटा में क्या पढ़ा, ब्रायोफाइटा में आपने पढ़ा कि मेन प्लांट बॉडी क्या थी, मेन प्लांट बॉडी जो थी वो गैमेटोफाइट थी, यानी कि हैप्लॉइड थी। लेकिन टेरिडोफाइट में मेन प्लांट बॉडी जो है ना बेटा वो स्पोरोफाइट है। क्या है, sporophyte. You may recall that in bryophyte the dominant phase in life cycle is gametophytic plant body, लेकिन however in pteridophyte the main plant body is sporophyte, जिसके अंदर क्या है, ट्रू रूट प्रेजेंट है, true root not stem like, root like, leaf like, that is true root, true stem, true leaves जो होती हैं प्रेजेंट होती हैं। और दीज ऑर्गन जो होते हैं उनके पास वेल डेवलप वेस्कुलर टिश्यू यानी कि जाइलम और फ्लोएम प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब देखो इनकी लीव्स जो होती है ना बेटा, द लीव्स इन pteridophytes होती है स्मॉल, ऑब्वियसली स्मॉल तो हम क्या बोलेंगे, माइक्रोफिल्स बोलेंगे, जैसे इन स्लेजिनेला में, ठीक है। स्लेजिनेला में क्या होती है, लीव्स जो होती है स्मॉल है, इसके लिए हमने क्या बोल दिया, इसको माइक्रोफिल बोल दिया। लार्ज भी हो सकती है मैक्रोफिल, जैसे फर्न में, ड्रायोप्टेरिस वगैरह में, टेरिस वगैरह में जो होती है लार्ज हो सकती है। स्पोरोफाइट है ना, अब इसकी मेन बॉडी क्या है, स्पोरोफाइट है, जिसके ऊपर स्पोरेंजिया बने हुए हैं, ठीक है। और इन स्पोरेंजिया को सराउंड किया जाता है स्पोरोफिल। देखो यहाँ पे क्या है, स्पोरोफाइट है। पहले तो आपने याद रखना कि मेन बॉडी क्या है, स्पोरोफाइट है। स्पोरोफाइट के अंदर क्या होता है, स्पोरेंजिया होते हैं, ठीक है। स्पोरेंजिया को जो सराउंड किया जाएगा लीफ लाइक स्ट्रक्चर, उसको हम क्या बोलेंगे, स्पोरोफिल बोलेंगे। अब इन स्पोरेंजिया में क्या होगा, इन स्पोरेंजिया में आपके बोला कि ये स्पोरोफिल क्या है, स्पोरेंजिया को कौन सराउंड कर रहा है, स्पोरोफिल कर रहे हैं। और ये स्पोरोफिल क्या करते हैं, ये डिस्टिंक्ट कंपैक्ट स्ट्रक्चर बनाते हैं, उसको हम क्या बोलेंगे, that is called as the strobili या कोन बोलेंगे। क्या बोलेंगे, कोन। जैसे सिलेजिनेला में भी कोन बना हुआ है, ठीक है, इक्विसेटम में भी कोन बनता है, ठीक है, तो कोन बनेंगे। और इनके देखो सबसे पहले अगर देखा जाए ना तो सबसे पहले क्या था, कोन था, ठीक है, कोन्स बनते हैं। और कोन्स के बाद क्या होगा, स्पोरोफिल्स होगा, स्पोरोफिल के बाद क्या होंगे, स्पोरेंजिया होंगे, ठीक है। कोन्स स्पोरेंजिया के अंदर क्या है, स्पोर मदर सेल है, स्पोर मदर सेल क्या बनाएंगे, स्पोर बनाएंगे, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। तो sporangia produce spore by meiosis in spore mother cell और स्पोर जर्मिनेट करता है into a give rise to, देखो यहाँ पे अब ये स्पोर जर्मिनेट कर रहा है बहुत ही स्मॉल साइज की इनकॉन्सिपिक्वस, ठीक है, gametophyte small but multi cellular, ठीक है, multi cellular free living, free living है लेकिन मोस्टली कैसी है, फोटोसिंथेटिक है, थैलोइड है, इसमें कोई root, true root, true leaf, true stem जो होते हैं मतलब नहीं प्रेजेंट है। Thalloid gametophyte is called as the prothallus बनाएगा। और गैमेटोफाइट जो होती है उसको कूल डैम्प शेडी प्लेसेस चाहिए होता है, ठीक है, ग्रो करने के लिए। और because of this specific restricted requirement जो होते हैं आपके, पानी भी चाहिए होता है इसको फर्टिलाइजेशन के लिए, और the spread of living pteridophytes होता है लिमिटेड है, और ये नैरो जियोग्राफिकल रेंज में है। देखो इनके लिए जो है ना मतलब कूल डैम्प प्लेस ही होता है। जब कूल डैम्प प्लेस ही होता है तो ये सब जगह नहीं पाए जाते हैं, ये नैरो जियोग्राफिकल रेंज में पाए जाएँगे। और gametophyte bear male and female sex organ called as the antheridia and archegonia, ठीक है, रिस्पेक्टिवली, ठीक है। और वाटर जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है एंथेरोजॉइड को और आर्किगोनिया तक पहुंचाने के लिए। और जैसे ही बनेगा तो क्या बनेगा, यहाँ पे जो मतलब जायगोट बनेगा, और जायगोट क्या करेगा फिर वो यहाँ पे जो मतलब वो स्पोरोफाइट बनाना स्टार्ट करेगा, जो कि डोमिनेंट फेज है हमारी टेरिडोफाइट की, ठीक है। ये आपने याद रखना है। देखो मैंने बोलने का मतलब क्या है कि आपने ब्रायोफाइट में क्या पढ़ा, ब्रायोफाइट में आपने गैमेटोफाइट मेन बॉडी पढ़ी थी, वहाँ उस गैमेटोफाइट के ऊपर मेल गैमेट बन रहा था, फीमेल गैमेट बन रहा था, ठीक है, और दोनों फ्यूज कर रहे थे, जायगोट बना रहा था। और स्पोरोफाइट बेचारा किसके ऊपर डिपेंड था, वो गैमेटोफाइट के ऊपर डिपेंड था नरिशमेंट के लिए। लेकिन यहाँ पे मेन बॉडी क्या है, यहाँ पे मेन बॉडी है स्पोरोफाइट। उस स्पोरोफाइट के अंदर स्पोर बन रहे हैं, और वो स्पोर जब जर्मिनेट हो रहे हैं ना बेटा, तो क्या बना रहे हैं, वो गैमेटोफाइट बना रहे हैं। जब वो गैमेटोफाइट बना रहे हैं तो गैमेटोफाइट वो स्पोरोफाइट की तरह है ही नहीं, वो फ्री लिविंग है, वो अटैच नहीं है। लेकिन वो क्या कर रही है, गैमेट बना रही है, फ्यूज कर रही है, तो जायगोट बनेगा, जायगोट दोबारा क्या कर रहा है, स्पोरोफाइट बना रहा है। लेकिन जो स्पोर बना रहा है ना स्पोरोफाइट, वो क्या होते हैं, कई बार सेम सेम शेप के भी होते हैं। अगर इन मेजोरिटी ऑफ टेरिडोफाइट में क्या होता है कि स्पोर जो होते हैं वो सिमिलर काइंड के होते हैं, सच स्पोर्स को हम क्या बोलते हैं, होमोस्पोरस। अगर स्पोर एक जैसे ही बन रहे हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे, होमोस्पोरस, मैक्सिमम में ऐसे है। लेकिन दो ऐसे जेनेरा हैं, स्लेजिनेला और Salvinia, not Salvia, Salvia is angiosperm, लेकिन साल्विनिया जो है ये क्या टेरिडोफाइट है, जेनेरा लाइक सेलेजिनेला और साल्विनिया जो होते हैं which produce two kind of spore, macro and micro. और मैक्रो उसको इसलिए हम क्या बोलते हैं, हेटेरोस्पोरस होते हैं, और ये मेगास्पोर और माइक्रोस्पोर इनको बोल दो। और मेगास्पोर क्या बनाएगा, फीमेल गैमेटोफाइट बनाएगा, और आपका जो है मतलब माइक्रोस्पोर क्या बनाएगा, मेल गैमेटोफाइट बनाएगा। और फीमेल गैमेटोफाइट जो होगा वो क्या करेगा, फिर are retain on the parent sporophyte for variable period, और डेवलपमेंट ऑफ जायगोट जो होती है इनटू यंग एम्ब्रियो जो होता है वो फीमेल गैमेटोफाइट में ही होता है। और यही तो क्या आपका क्या है, डिफरेंट टाइप के स्पोर जो बने ना, माइक्रोस्पोर मेगास्पोर, यही आपकी सीड हैबिट है। भले सीड नहीं बने लेकिन सीड हैबिट बनी, ठीक है। और it is the important step of एवोल्यूशन। तो सीड हैबिट सबसे पहले कहाँ देखी गई थी आपकी? टेरिडोफाइट में देखी गई थी, टेरिडोफाइट में देखी गई थी। अब हम टेरिडोफाइट को चार भागों में डिवाइड करते हैं, फोर क्लासेस में। साइलोप्सिडा, ये सबसे oldest and simplest vascular plant आते हैं इसमें। साइलोप्सिडा में सबसे oldest and simplest, simplest vascular plant है pteridophytes आते हैं। ये सारे के सारे मेंबर्स हो चुके हैं, ये एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, ठीक है। सारे के सारे मेंबर्स होते हैं एक्सटिंक्ट हो सकते हैं, ठीक है। इनमें कोई रूट नहीं थी, ठीक है। राइजॉइड प्रेजेंट होते थे, होमोस्पोरस होते हैं ये। और इनमें एग्जाम्पल आता है साइलोटम, एक एग्जाम्पल है, और एक एग्जाम्पल है रहीनिया, आपने सुना होगा रहीनिया जो होता है इसमें एक और एग्जाम्पल आता है, रहीनिया जो है वो एक और एग्जाम्पल इसमें आता है साइलोटम एंड रहीनिया, ठीक है। और उसके बाद आता है लाइकोप्सिडा। लाइकोप्सिडा में कितने आते हैं? लाइकोप्सिडा में आपके आते हैं, इसमें लाइकोप्सिडा में इसको हम क्या बोलते हैं? क्लब मॉस। याद रखना लाइकोप्सिडा को हम क्या बोलते हैं? क्लब मॉस भी बोलते हैं, ठीक है। क्लब मॉस, देखो मॉस हमने ब्रायोफाइट में पढ़ी है, क्लब मॉस और स्पाइक मॉस, ठीक है। इनका कॉमन नाम है क्लब मॉस और स्पाइक मॉस। और इसमें क्या होते हैं, या इसमें जो होते हैं ये आपके दो टाइप के आते हैं, होमोस्पोरस, जैसे लाइकोपोडियम जो होता है इसमें होमोस्पोर बनाएगा, लेकिन स्लेजिनेला क्या है वो हिट्रोस्पोरस है, ठीक है, दो स्पोर बनाता है, ठीक है, ये आपने याद रखना। उसके बाद आता है स्फीनोप्सिडा। स्फीनोप्सिडा में क्या आता है, एक ही आता है, ऑलवेज होमोस्पोरस है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है मतलब आपके जो मतलब इक्विसेटम प्रेजेंट है, इक्विसेटम को हम हॉर्स टेल भी बोलते हैं, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। और उसके बाद आता है टेरोप्सिडा, ठीक है, largest and most highly evolve group है ये आपके टेरिडोफाइट का, ठीक है। इसमें ड्रायोप्टेरिस आता है, ठीक है। उसके बाद जो मतलब इसमें जो टेरिस आता है, या टेरिस जो बोलते हो, या एडिएंटम आता है, ठीक है, एडिएंटम आता है। इसमें से मार्सिलिया भी इसमें आता है, ठीक है। एक और याद रखना, इसमें मार्सिलिया भी इसमें आता है, मार्सिलिया जो होते हैं इसमें एग्जाम्पल है। तो ड्रायोप्टेरिस है या टेरिस है या एडेंटम है, ये तीनों क्या है, होमोस्पोरस है, लेकिन मार्सिलिया, ठीक है, वो इसमें जो है आपका आता है, ठीक है। मा, मा, मार्सिलिया जो होता है वो हिट्रोस्पोरस स्पीसीज पाई जाती है, ठीक है। तो ये आपके क्या है मतलब ये टेरिडोफाइट्स थे, ठीक है। तो टेरिडोफाइट को हम फूड के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे गुड सोर्स ऑफ फूड होते हैं एनिमल्स के लिए। जैसे आपके मार्सिलिया जो है ना बेटा, ये इनके जो स्पोरोकार्प है जहाँ पे स्पोरेंजिया बनते हैं, इनको कुक किया जाता है, ईटन किया जाता है कुछ ट्राइबल लोगों के द्वारा। ये सॉइल बाइंडर होते हैं। इवन आपका जो इक्विसेटम है ना, उसकी स्करिंग की जाती है, ठीक है। स्करिंग मतलब यूटेंसिल्स और बर्तन को साफ करने के लिए जो है इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है, इक्विसेटम का। इवन आपके नाइट्रोजन फिक्सेशन में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। सम फर्न, जैसे वाटर फर्न है एक एजोला, एजोला जो होती है सिर्फ इसके अंदर क्या होता है, एक बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है एनाबिना। एजोला के अंदर क्या होता है, एक बैक्टीरिया होता है साइनोबैक्टीरिया एनाबिना, ठीक है, ए से एजोला, ए से एनाबिना, और इनको जो मतलब ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है इसमें, ठीक है। इनको बायो फर्टिलाइजर के रूप में भी यूज़ किया जाता है, ठीक है, मेडिसिन के रूप में, ठीक है, यूज़ किया जाता है। जैसे ड्रायोप्टेरिस का जो है मेडिसिन के रूप में यूज़ किया जाएगा। इक्विसेटम जो होता है वो आपका ड्रग्स बनाने में यूज़ किया जाता है, ठीक है। और इवन स्लेजिनेला जो होता है वो आपका जो है मतलब क्या बोलते हैं, ये ऑर्नामेंटल प्लांट है, ठीक है। तो जैसे स्टडी ऑफ टेरिडोफाइटा को हम टेरिडोलॉजी बोल देंगे, लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रूल है, जैसे एक है एडिएंटम, एडिएंटम का दूसरा नाम है उसको बोलते हैं वॉकिंग फर्न। क्या बोलते हैं उसको हम? वॉकिंग फर्न, ठीक है। इसके वॉकिंग फर्न क्यों बोला जाता है, ठीक है, इसके लीफ टिप जो होती है जैसे सॉइल के साथ कांटेक्ट में आती है तो एक एडवेंटिशियस रूट डेवलप कर देती है और नया प्लांट बना देगी, इसलिए क्या करते हैं उसको हम वॉकिंग फर्न बोलते हैं। सब वैसे सालवीनिया को, सालवीनिया को हम क्या बोलते हैं, सालवीनिया जो कि हिट्रोस्पोरस है, इसको हम सौरो ऑफ कश्मीर बोलते हैं, सौरो ऑफ कश्मीर बोलते हैं, कश्मीर का सौरो बोलते हैं इसको, ठीक है। उसके बाद एक और है सिलेजिनेला, सिलेजिनेला को हम क्लब मॉस या स्पाइक मॉस भी बोलते हैं, ठीक है। ये ऑब्वियसली क्या होते हैं, ग्रीन होते हैं, एवरग्रीन होते हैं, लेकिन जब इनको वाटर नहीं मिलेगा, ठीक है, ड्राई कंडीशन आएगी तो ये सूख जाते हैं, लेकिन जैसे ही पानी मिल जाएगा तो एकदम से ये ग्रीन हो जाते हैं, इसलिए इनको हम आपके सिलेजिनेला को रीसरक्शन प्लांट भी बोलते हैं, रीसरक्शन प्लांट भी इनको हम बोलते हैं, रीसरक्शन प्लांट हम बोलते हैं, या इसका दूसरा नाम है संजीवनी बूटी, स्लेजिनेला ब्रायोप्टेरिस, ठीक है, स्लेजिनेला ब्रायोप्टेरिस जो होती है संजीवनी बूटी का भी नाम है, रीसरक्शन प्लांट इनको हम बोलेंगे। समझ आई चीज़, ठीक है। और टॉलेस्ट टेरिडोफाइट कौन सा है? Alsophila, Alsophila is tallest, Alsophila is tallest, Alsophila, Alsophila is tallest pteridophyte, ठीक है। और स्मॉलेस्ट कौन सा है? Azolla, Azolla, Azolla is smallest fern इसको हम बोलेंगे। टॉलेस्ट कौन सी है? ये है टॉलेस्ट, ठीक है, ये जो है मतलब आल्सोफिला जो टॉलेस्ट है, और स्मॉलेस्ट कौन सी है, that is जो आपकी जो है कौन सी है, that is called as the, that is called as the Azolla is the smallest pteridophyte, ठीक है। तो ये हमने पढ़ लिया है टेरिडोफाइट का भी हमने देखो, मैं अगर दोबारा बताऊँ तो यहाँ पे क्या होता है कि आपने ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट पढ़ लिया है। ब्रायोफाइट में हमने क्या पढ़ा, मेन प्लांट बॉडी क्या थी, हैप्लॉइड थी। टेरिडोफाइट में क्या है, मेन प्लांट बॉडी डिप्लॉइड है, स्पोरोफाइट है, ठीक है, वो आपने देख लेनी है, ठीक है। तो ये जो है मतलब आपने हमने मैक्सिमम कर लिया। हमने स्टार्ट किया है प्लांट किंगडम, और प्लांट किंगडम में हम क्रिप्टोगैमी को डिटेल में स्टडी कर चुके हैं। हमने थैलोफाइटा को डिटेल में स्टडी कर लिया है, हमने ब्रायोफाइटा को डिटेल में स्टडी कर लिया है, और हमने टेरिडोफाइटा को भी डिटेल में स्टडी कर लिया है। तो आज हम स्टडी करेंगे that is a phanerogamy. Phanerogamy मतलब ऐसे प्लांट जिनमें सीड प्रेजेंट होते हैं, और फेनेरोगैमी जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। Number one is gymnosperm and second one is called as the angiosperm. तो अब देखो gymnosperm क्या है। gymnosperm जो होते हैं ये वो प्लांट है जिनमें ओव्यूल जो होता है that is not enclosed by ovary. यहाँ पे फ्लावर नहीं प्रेजेंट है, ओवरी नहीं प्रेजेंट है, फ्रूट नहीं बनेंगे, सीड कैसे होंगे, नेकड होंगे। इसलिए जिम्नो का मतलब ही क्या होता है, नेकड, जहाँ पे सीड कैसे होते हैं, नेकड प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो आप gymnosperm जो होते हैं they are the naked seed plant और प्लांट इन विच ओव्यूल जो होते हैं they are not enclosed by any ovary wall and remain exposed Both before and after fertilization. ये फर्टिलाइजेशन से पहले भी और बाद में भी जो होते हैं इनके ओव्यूल जो होते हैं नेकड ही रहते हैं, ठीक है। सीड जो है जो पोस्ट फर्टिलाइजेशन के बाद जो डेवलप होते हैं वो कवर नहीं होते हैं, नेकड होते हैं, ठीक है, ये आपने याद रखना है। तो seed that develop post fertilization जो होते हैं they are not covered are called as the naked. और gymnosperm जो होते हैं इंक्लूड, इसमें मीडियम साइज ट्रीज भी आते हैं, टॉल ट्रीज भी आते हैं, श्रब्स भी आते हैं। और वन ऑफ द gymnosperm जो होते हैं that is a giant redwood tree, redwood जिसको हम बोलते हैं सिक्वा, सिक्वा जो इसका नाम है, one of, of the tallest tree species है, ठीक है। और रूट कैसी होती है, जनरली इनकी रूट जो होती है टैप रूट होती है। देखो हमने जब रूट के बारे में स्टडी करेंगे तो आपकी रूट दो टाइप की होती है। Number one is called as the tap root and second one is called as the mainly हम फाइब्रस रूट के बारे में बात नहीं करेंगे, हम यहाँ पे tap root and adventitious root के बारे में बात करेंगे। ऐसी रूट जो कि रेडिकल से राइज होती है उसको हम क्या बोलते हैं, टैप रूट बोलते हैं। तो आपके gymnosperm में क्या होता है, रेडिकल प्रेजेंट होता है, तो रेडिकल जो बनाएगा उसको हम क्या बोलेंगे, टैप रूट बोलेंगे। तो रूट कैसी होती है, that is generally tap root है। और रूट इन सम जेनेरा जो होती हैं इसमें क्या होते हैं, फंजाई प्रेजेंट होती हैं। तो इनकी रूट में जैसे पाइनस की रूट में क्या होता है, माइकोराइजा फंगस प्रेजेंट होती है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, फंग माइकोराइजा क्या होता है, symbiotic association between the fungi and root of higher plant is called as the mycorrhiza. तो माइकोराइजा रूट कहाँ प्रेजेंट होती है, पाइनस में प्रेजेंट होती है। लेकिन कुछ अदर भी हैं, सम अदर साइकस जो होते हैं they are small specialised root present होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, कोरेलॉइड रूट प्रेजेंट होती है, जिससे उन रूट में क्या होता है, नाइट्रोजन फिक्सिंग साइनोबैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और नाइट्रोजन फिक्सिंग साइनोबैक्टीरिया जहाँ प्रेजेंट होगी उस रूट को हम क्या बोलेंगे, कोरेलॉइड रूट है प्रेजेंट हम उसको बोलेंगे। कोरेलॉइड रूट कहाँ प्रेजेंट होती है, सी से कोरेलॉइड और सी से साइकस, और माइकोराइजा जो होता है वो <clears throat> आपके पाइनस में प्रेजेंट होती है। अब देखो स्टेम जो होती है आपके साइकस की अनब्रांच हो सकती है, <clears throat> अनब्रांच स्टेम होगी, और ब्रांच किसमें होगी, पाइनस और देवदार, सिड्रस देवदार में क्या होती है, ब्रांच होती है। लीव जो होती है सिंपल भी हो सकती है, कंपाउंड भी हो सकती है। इन साइकस में कंपाउंड लीफ तो है, लेकिन कैसी है, पिन्नेट लीव्स जो होती हैं, कंपाउंड लीफ होती हैं, ये प्रेजेंट होती हैं, फ्यू ईयर तक ही ये रहती हैं, ठीक है। The leave in gymnosperm जो होती हैं ये बहुत ही वेल अडेप्टेड होती हैं to withstand extreme temperature, ये जीरोफिटिक एडेप्टेशन होती है इनमें, ठीक है। टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी एंड विंड में जो होती है ये एक्सटेंड, अ, विदस्टैंड कर सकती है। और इन कॉनिफर, कॉनिफर ऐसे प्लांट होते हैं जिनमें नीडल लाइक लीफ प्रेजेंट होती है, ठीक है। अगर नीडल लाइक लीफ होगी तो आपका सरफेस एरिया कम होगा, सरफेस एरिया कम होगा तो क्या होगा, आपका ट्रांसपिरेशन कम होगी और पानी जो है मतलब बचा रहेगा। ये कोई ट्रांसपिरेशन रेट को कम करने के लिए होती है। और इन्हीं लीफ में क्या होते हैं, थिक क्यूटिकल भी प्रेजेंट होती हैं और स्टोमेटा क्या होते हैं, संकन होते हैं, ताकि वाटर लॉस कम से कम हो सके, ठीक है। ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। अब देखो gymnosperm क्या होते हैं, <clears throat> ये हेटेरोस्पोरस होते हैं। जैसे हमने टेरिडोफाइट में क्या पढ़ा था, मैक्सिमम जितने भी pteridophytes हैं सारे के सारे क्या हैं, होमोस्पोरस हैं, लेकिन दो हैं, that is Salvinia और सेलिजिनेला, और इवन मार्सिलिया भी एग्जाम्पल है जहाँ पे दो टाइप के स्पोर बनते हैं, इसलिए हेटेरोस्पोरस होते हैं, ठीक है। तो gymnosperm भी क्या होते हैं, हेटेरोस्पोरस होते हैं। ये दो टाइप के जो होते हैं मतलब स्पोर प्रोड्यूस करते हैं। Number one is called as the Microspore and megaspore. और ये दो काइंड के स्पोर कहाँ बनते हैं? ये स्पोरेंजिया के अंदर बनेंगे। अगर माइक्रोस्पोर कहाँ बनेगा? माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर बनेगा। मेगास्पोर कहाँ बनेगा? मेगास्पोरेंजिया के अंदर बनेगा। और इन माइक्रोस्पोरेंजिया को लीफ के द्वारा जो सराउंड किया जाता है उसको हम बोलते हैं माइक्रोस्पोरोफिल। और माइक्रोस्पोरोफिल के ग्रुप को हम क्या बोलते हैं? कोन बोलते हैं। जैसे अगर आपका स्पोरेंजिया, अगर जैसे आपका माइक्रोस्पोर है, माइक्रोस्पोर को सराउंड करने, माइक्रोस्पोर कहाँ बनेंगे? माइक्रोस्पोरेंजिया में बनेंगे, ठीक है। माइक्रोस्पोरेंजिया जो होता है इसको सराउंड करने के लिए क्या प्रेजेंट होगा? इसमें लीफ प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, उसको हम माइक्रोस्पोरोफिल बोलेंगे। और माइक्रोस्पोरोफिल जो होता है वो क्या बनाते हैं? आगे जाके इसके ग्रुप को हम मेल कोन बोल देते हैं। क्या बोलते हैं? मेल कोन बोलते हैं। वैसे ही मेगास्पोर्स होते हैं कहाँ बनेगा? मेगास्पोरेंजिया में बनेंगे। मेगास्पोरेंजिया को सराउंड किया जाएगा मेगास्पोरोफिल के द्वारा, और group of megasporophyll is called as the female cone, ठीक है। तो वही चीज़ है, the two kind of spore are produced within the sporangia, ठीक है, that are borne on sporophyll which are arranged spirally along an axis to form compact cone, ठीक है। तो माइक्रोस्पोरोफिल या मेगास्पोरोफिल क्या करते हैं? ये कोन बनाते हैं। और these strobili bearing microsporophyll and micro and microsporangia are called as the microsporangiate और मेल कोन। जिनके अंदर माइक्रोस्पोरेंजिया है उन कोन को मेल कोन बोलेंगे, और जिनके अंदर मेगास्पोरेंजिया है उनको हम क्या बोलेंगे? फीमेल कोन बोलेंगे। अब देखो माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर जो है माइक्रोस्पोर मदर सेल है। अब बोला कि माइक्रोस्पोर जो डेवलप हो जाएगा किसमें? मेल गैमेटोफिटिक जनरेशन में, जो कि बहुत ही हाईली रिड्यूस्ड है and is confined to only limited number of cell. बोला कि इतनी ज़रा डेवलप अब नहीं है आपकी मेल गैमेटोफाइट, इसमें बहुत ही कम सेल प्रेजेंट होते हैं, इसको हम क्या बोलेंगे? मेल गैमेटोफाइट। और इसको मेल गैमेटोफाइट को हम क्या बोलते हैं? पॉलन ग्रेन भी बोला जाता है। और ये पॉलन ग्रेन क्या होते हैं? ये थ्री सेल स्टेज होती हैं। और development of pollen grain takes place within the microsporangia, ठीक है, आपने याद रखना ये चीज़। और कोन बियरिंग मेगास्पोरोफिल को हम क्या बोलेंगे? आर मेगास्पोरेंजिएट और फीमेल कोन बोलेंगे। और मेल एंड फीमेल कोन और स्ट्रोबलाई भी बोल सकते हैं, may be borne on same tree. और देखो पाइनस जो होता है ना बेटा वो मोनोसियस होता है, इसमें male and female cone same he plant के ऊपर ग्रो करते हैं। लेकिन साइकस क्या होता है? डायोसियस होता है, जिसमें megasporophyll are borne on different trees. और अब इस मेगास्पोरोफिल में क्या होता है? मेगास्पोर मदर सेल है जो कि डिफ्रेंशिएट हो जाएगा, क्या बनाएगा? आ, जो न्यूसेलस से ही बनता है, ठीक है, जो आगे चल के क्या करता है? मेगास्पोर मदर सेल बनाता है। और इसका मेगास्पोर न्यूसेलस जो होता है इसको प्रोडक्ट किया जाता है एक structure that is called as the ovule के द्वारा। और ओव्यूल जो होते हैं कहाँ बनते हैं? माइक्रोस्पोरोफिल के ऊपर बनते हैं, और जो कि cluster to form female cone. और मेगास्पोर मदर सेल क्या करेंगे? डिवाइड करेंगे और क्या बनाएंगे? मेगास्पोर बनाएंगे। और मेगास्पोर क्या करेगा? ये क्या होगा? मेगास्पोरेंजियम के अंदर होगा, जो कि डेवलप हो जाएगा फीमेल गैमेटोफाइट, जिसके अंदर क्या होंगे? टू और मोर आर्कीगोनिया हो सकते हैं, ठीक है, और फीमेल सेक्स ऑर्गन हो सकते हैं। और multicellular female gametophyte is retain within माइक्रोस्पोरेंजिया। तो इसमें क्या होगा, आर्किगोनिया प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो बोलने का मतलब क्या है, मेल कोन के अंदर पॉलन ग्रेन और फीमेल कोन के अंदर आर्किगोनिया, आर्किगोनिया के अंदर एग सेल है, पॉलन ग्रेन के अंदर गैमेट बनेगा, ठीक है, मेल गैमेट बोलेंगे। अगर हम ब्रायोफाइट और pteridophyte के साथ इनकी तुलना की जाए तो gymnosperm में क्या होता है, मेल एंड फीमेल गैमेटोफाइट जो होते हैं do not have an independent free living existence. देखो आपने ब्रायोफाइट में क्या पढ़ा, वहाँ पे मेन बॉडी गैमेटोफाइट थी, वहाँ पे मेन बॉडी ही गैमेटोफाइट थी। Pteridophyte में क्या आपने पढ़ा, मेन बॉडी स्पोरोफाइट थी, लेकिन गैमेटोफाइट भी कोई कम नहीं था, वो इंडिपेंडेंट रह रहा था, प्रोथैलस की फॉर्म में था। उसी तरह क्या है कि आपके यहाँ पे gymnosperm में ऐसी चीज़ें नहीं थी। They remain within sporangia, retain on the sporophyte, ठीक है, ये स्पोरेंजिया के अंदर होते हैं, ये इंडिपेंडेंट नहीं होते हैं, ये स्पोरोफाइट के ऊपर डिपेंड होते हैं और पॉलन ग्रेन्स होते हैं वो रिलीज किए जाते हैं माइक्रोस्पोरेंजिया से और उनको हवा के द्वारा जो होते हैं ये जैसे ही ओव्यूल की ओपनिंग के साथ कॉन्टैक्ट में आते हैं तो क्या करेंगे, इनमें मेल गैमेट होता है और आर्किगोनिया के अंदर क्या होंगे, फीमेल एग सेल्स होते हैं और ये दोनों फर्टिलाइज करेंगे और जायगोट बनेगा और जायगोट एम्ब्रियो बनाएगा और आपका ओव्यूल जो है सीड के अंदर चेंज हो जाएगा और ये सीड जो होते हैं कैसे होंगे, ये नेकड होते हैं। जैसे ये एग्जांपल दे रखा है पाइनस, याद रखना मोनोसिस होता है, male and female cone same he type के होते हैं। और साइकस है जिसमें ये मेल एंड फीमेल अलग होते हैं और this is the Ginkgo biloba, that is a living fossil, ठीक है, this is called as a living fossils, ठीक है, आपने याद रखना है। अब हमने इसको भी चार भागों में डिवाइड करते हैं, आपके gymnosperm को भी हम चार भागों में डिवाइड करते हैं, gymnosperm को भी हम चार भागों में डिवाइड करते हैं। नंबर वन, नंबर वन है साइकेडोप्सिडा, वैसे तो सेवन है इसके लेकिन हम चार ही पढ़ते हैं, साइकेडोपसिडा, ठीक है, साइकेडोपसिडा जो है इसमें हम पढ़ेंगे नंबर वन। नंबर टू है जिंकोप्सिडा, ठीक है, जिंक, जिंकोप्सिडा, ठीक है, इसमें सेकंड आता है, ठीक है। और थर्ड जो है आपका that is called as a Coniferopsida, ठीक है, कोनिफेरोप्सिडा, ठीक है। एंड फोर्थ जो है आपका that is called as the Gnetopsida, ठीक है, नीटोप्सिडा, ठीक है, आपने ये याद रखना है। तो इसके भी आपके क्या हैं, चार जो है मतलब ग्रुप है। Number one is a Cycadopsida, जिसमें साइकस हम पढ़ते हैं। जिंकोप्सिडा में हम क्या पढ़ते हैं, जिंको बाइलोबा जो कि लिविंग फॉसिल है। कोनिफेरोप्सिडा में हम पाइनस पढ़ते हैं, एफिड्रा वगैरह इसी में आता है, ठीक है, सॉरी पाइनस ही हम इसमें पढ़ते हैं, ठीक है, और सिड्रस वगैरह इसमें पढ़ते हैं, पाइनस एंड सिड्रस जो है कोनिफेरोप्सिडा में आता है, स्प्रूस वगैरह इसी में आते हैं, ठीक है। और जिंको निटोप्सिडा में इसमें नीटम आता है, एफिड्रा आता है और बेलविशिया आता है। देखो आपके gymnosperm का एक कॉन्ट्रास्टिंग करेक्टर है कि इसमें बेसल जाइलम के अंदर बेसल एब्सेंट होती है, लेकिन सब में नहीं होता ऐसा। आपके जितने भी नीटोप्सिडा है that is Gnetum, Welwitschia and and that is Welwitschia, Gnetum and Welwitschia, Gnetum and Ephedra जो होते हैं इनमें बेसल्स प्रेजेंट होती है, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद gymnosperm जो होते हैं ये कहाँ होते हैं, माउंटेन एरिया में पाए जाते हैं, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इनके पास जीरोफिटिक अडेप्टेशंस होती हैं, ये सारे के सारे क्या वेस्कुलर प्लांट हैं, इनके पास वेस्कुलर टिश्यू होता है, जाइलम एंड फ्लोएम प्रेजेंट होता है, लेकिन जाइलम में, जाइलम में वेसल्स नहीं होती है और फ्लोएम में कंपेनियन सेल्स नहीं होते हैं, ठीक है। और लेकिन एक ऑर्डर है that is Gnetopsida, Gnetum, Ephedra और वेलविशिया में, ये आपने याद रखना है। नीटोप्सिडा में नीटम आता है, ठीक है, नीटम, ठीक है, नीटम है, उसके बाद कौन सा है, that is ephedra, ठीक है, एफिड्रा, और आपका जो है वेलविशिया, वेलविशिया में क्या होता है, वेलविशिया जो है इसमें क्या होती है कि आपकी वेसल्स प्रेजेंट होती हैं, वेसल्स प्रेजेंट होती हैं, आपने याद रखना है, ठीक है। और सेकेंडरी ग्रोथ जो होती है आपके gymnosperm स्टेम में जो होती है, मतलब होगी ऑब्वियसली सेकेंडरी ग्रोथ होगी तो स्टेम कैसी होगी, वुडी होगी। और लेकिन जब इनकी वुड में बेसल एब्सेंट है ना, तो इनकी वुड को हम क्या बोलते हैं, सॉफ्ट वुड बोलते हैं। तो gymnosperm जो वुड होती है कैसी होती है, सॉफ्ट वुड होती है। क्यों? क्योंकि इनमें सॉफ्ट वुड है, इसको क्यों बोलते हैं सॉफ्ट वुड, क्योंकि इनमें क्या होती हैं, वेसल्स जो होती हैं वो एब्सेंट होती हैं। क्या होती हैं, वेसल्स एब्सेंट होती हैं, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद तुम आ जाओ यहाँ पे एंडोस्पर्म। एंडोस्पर्म जो होती है ना बेटा, देखो हमने, आपने प्लस टू करके आए हो तुम लोग, ड्रॉप कर रहे हो, किया होगा तुम लोगों ने, क्रैश कोर्स तुम कर रहे हो, तो आपने ये पढ़ा होगा कि मतलब एंडोस्पर्म जो होती है ट्रिप्लॉइड होती है। क्यों? angiosperm में हमने first chapter second chapter plus two में पढ़ा होता है, ठीक है। लेकिन इन gymnosperm एंडोस्पर्म क्या होती है, हैप्लॉइड होती है। क्यों? क्योंकि ये फर्टिलाइजेशन से पहले बनती है, क्योंकि ये फर्टिलाइजेशन से पहले बनती है, इसलिए कैसी है ये हैप्लॉइड होती है। कैसी होती है, हैप्लॉइड होती है, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। तो this is all about में ऑल अबाउट the gymnosperm. इसमें एक ये भी है कि जिंग, जिंको बाइलोबा जो है ना बेटा, ये लिविंग फॉसिल है, ठीक है। ये मैडन, इसको मैडन हेयर फर्न भी बोलते हैं, मैडन हेयर फर्न भी बोलते हैं जिंको बाइलोबा को। और साइकस का लार्जेस्ट ओव्यूल होता है, लार्जेस्ट स्पर्म होता है, ठीक है। और जो मतलब ये भी एक लिविंग फॉसिल के रूप में ही माना जाता है। साइकस का जो है लार्जेस्ट स्पर्म, लार्जेस्ट ओव्यूल जो होता है मतलब वो देखने को मिलता है, ठीक है। अब आ जाओ angiosperm में। लेकिन अगर gymnosperm में इसकी तुलना की जाए जहाँ पे ओव्यूल क्या थे, नेकड थे, angiosperm में क्या होता है कि ओवरी प्रेजेंट होती है और ओव्यूल जो होते हैं वो किसके अंदर होते हैं, ओवरी के अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, पॉलन ग्रेन एंड ओव्यूल जो होते हैं develop in a specialised structure, ठीक है। वहाँ पे पॉलन ग्रेन एंड ओव्यूल जो होते हैं ये स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर में जो है मतलब वो डेवलप होते हैं, उनको बोलते हैं फ्लावर। और फ्लावर के आपने चार पार्ट पढ़े होंगे, calyx, corolla, androecium and gynoecium. Androecium में पॉलन ग्रेन बनेंगे, गाइनोशियम में क्या बनेगा, एक बनेगा। Angiosperm में क्या होते हैं, सीड तो बनेंगे enclose in the fruit. Angiosperm जो होते हैं एक्सेप्शनली क्या होते हैं, लार्ज ग्रुप ऑफ प्लांट है, वाइड रेंज ऑफ हैबिटेट में पाए जाते हैं। जैसे इसमें स्मॉलेस्ट है that is Wolffia, और टॉलेस्ट है यूकेलिप्टस जो कि 100 मीटर से भी ऊपर होता है। ये हमें फूड प्रोवाइड करते हैं, फॉडर प्रोवाइड करते हैं, फ्यूल प्रोवाइड करते हैं, मेडिसिन प्रोवाइड करते हैं और बहुत सारे कमर्शियली इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट यहाँ से मिलते हैं। इसमें दो ही क्लास आती है, that is called as the dicot and monocot. तो ये फ्लावरिंग प्लांट जितने भी हैं सारे के सारे क्या है मतलब आपके जो मतलब यहाँ देखने को मिलते हैं, ठीक है। क्लियर ये बात इतनी ये हम देख सकते हैं।
अब जो है ना बेटा that is plant life cycle and alteration of generation. यहाँ पे हम तीन, अ, जो है मतलब चीज़ें देखेंगे। देखो डिफरेंट प्लांट ग्रुप जो होते हैं वो अपने कंप्लीट करते हैं life cycle in different pattern में, और यहाँ पे phases in which life cycle जो होते हैं कंप्लीट होते हैं फॉलो ईच अदर, ठीक है। अब यहाँ पे इसी को हम क्या बोलते हैं, अल्टरेशन ऑफ जनरेशन हम बोलते हैं, ठीक है। लाइफ साइकिल जो होते हैं वो तीन टाइप का होता है। लाइफ साइकिल जो है वो तीन टाइप का होता है, हैप्लोन्टिक, डिप्लोन्टिक एंड हैप्लोडिप्लोन्टिक। अब देखो हैप्लोन्टिक में होता क्या है, देखो यहाँ पे आपने बहुत इंटरेस्टिंग है, यहाँ से क्वेश्चन हर बार आता है, ठीक है। In plant both haploid and diploid cells होते हैं कैन डिवाइड बाय माइटोसिस, ठीक है। हमारे प्लांट में क्या होता है, हैप्लॉइड सेल भी होते हैं, डिप्लॉयड सेल्स होते हैं, माइटोसिस के थ्रू डिवाइड कर सकते हैं। और this ability lead to formation of a different plant body, ठीक है। हैप्लॉइड प्लांट बॉडी भी बन सकती है, डिप्लॉयड प्लांट बॉडी भी बन सकती है। हैप्लॉइड प्लांट बॉडी ये क्या करिए, अगर मान लो कि कोई प्लांट है वो हैप्लॉइड है, अगर वो प्लांट हैप्लॉइड है तो ऑब्वियसली वो माइटोसिस के थ्रू ही हैप्लॉइड गैमेट बनाएगा, मियोसिस तो नहीं होगी। तो अगर haploid plant body produce gamete by mitosis और this plant body represent the gametophyte, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे गैमेटोफाइट है, गैमेटोफाइट मेन प्लांट बॉडी है और ये गैमेट बना रहा है केवल माइटोसिस से ही बनेंगे। अब जब ये हैप्लो फॉलोइंग फर्टिलाइजेशन जब होगी तो क्या बनेगा, यहाँ पे जाइगोट बनेगा, और जाइगोट क्या है यहाँ पे डिप्लॉयड है। तभी क्या होगा, मेन प्लांट बॉडी तो हैप्लॉइड थी, तो यहाँ पे क्या होगा, जाइगोट में मियोसिस हो जाएगी और स्पोर बनेंगे, और स्पोर क्या करेंगे, वो गैमेटोफाइट बनाएँगे। तो यहाँ पे मैक्सिमम लाइफ स्पैन किसमें है, वो हैप्लॉइड फेज में ही पास किया जा रहा है, इसको हम बोलते हैं हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। तो यहाँ पे क्या होता है, zygote divide by mitosis to produce diploid sporophytic body और haploid spores are produce in this meiosis से बनते हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है, माइटोसिस बोलते हैं। ऑब्वियसली क्या बनता है यहाँ पे, मतलब जो है प्लांट बॉडी जो होती है गैमेटोफाइट रिप्रेजेंट करती है, और फर्टिलाइजेशन होगी तो जाइगोट बनेगा, जाइगोट माइटोसिस के द्वारा डिवाइड करे और क्या बनेगा, स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी बनाएगा, और स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी क्या करेंगे, फिर वो मियोसिस के थ्रू बनेंगे और वो आगे चल के गैमेटोफाइट ही बनाएँगे, ठीक है। तो ये आप देखेंगे अलग अलग, ठीक है, अलग अलग फेज होती है, ठीक है। तो thus during life cycle of any sexually reproducing plant there is alteration of generation between gamete producing haploid gametophyte and spore producing diploid sporophyte. तो यहाँ पे क्या होती है, gametophyte sporophyte, gametophyte sporophyte, gametophyte sporophyte के थ्रू क्या होती है, मतलब यहाँ पे अल्टरेशन ऑफ जनरेशन होती है, ठीक है। तो however different plant group as well as individuals होते हैं उनको रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, अगर आपने हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल देखना है, हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल में क्या हुआ, ध्यान से देखना है। हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल में क्या था कि मेन प्लांट बॉडी क्या थी, गैमेटोफाइट थी, और ये गैमेटोफाइट तो यानी कि क्या होगी, हैप्लॉइड होगी। ये माइटोसिस के थ्रू क्या बना रही है, मेल गैमेट बना रही है, फीमेल गैमेट बनाएगी, दोनों फ्यूज करेंगे क्या बनाएँगे, जाइगोट बनाएँगे। जाइगोट क्या हो गया, डिप्लॉयड हो गया। अब यहाँ पे जाइगोटिक मियोसिस होगी, जाइगोट क्या करेगा, स्पोरोफाइट बनाएगा, उस स्पोरोफाइट में स्पोर मदर सेल्स होंगे, स्पोर में मियोसिस होगी तो आपके हैप्लॉइड स्पोर बनेंगे और स्पोर जैसी जर्मिनेट करेंगे क्या बनाएँगे, गैमेटोफाइट बनाएँगे। तो maximum phase of life cycle, maximum phase of life cycle जो होता है it is passed between the gametophyte, ठीक है। इसी को हम बोलते हैं हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। तो मैक्सिमम लाइफ स्पैन क्या है इसका, हैप्लॉइड ही है। जैसे बॉल बॉक्स हो गया, स्पाइरोगायरा हो गया, या आपका जो है मतलब क्लमाइडोमोनास जो है, एल्गे जो मैक्सिमम फॉलो करती है वो जो है हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल ही जो है फॉलो करती है। उसके बाद आता है डिप्लॉन्टिक। डिप्लॉन्टिक में क्या होता है, मैक्सिमम लाइफ स्पैन क्या होगा, वो डिप्लॉयड होगा। जैसे मान लो यहाँ पे मेन बॉडी क्या है, स्पोरोफाइट है। अब स्पोरोफाइट डिप्लॉयड है तो यहाँ पे गैमेट जब बनेंगे ना बेटा तो मियोसिस से ही बनेंगे। तो ऑब्वियसली जब स्पोरोफाइट स्पोर प्रोड्यूस करेगा तो मियोसिस से बनेंगे, और स्पोर क्या करेंगे, वो जर्मिनेट होंगे, क्या बनाएँगे, गैमेटोफाइट बनाएँगे। और गैमेटोफाइट क्या करेगा, गैमेट जैसे ही बनाएगा दोनों फ्यूज करेंगे, जायगोट, और जायगोट क्या करेगा, स्पोरोफाइट बनाएगा। तो मैक्सिमम लाइफ साइकिल किसमें जा रहा है, स्पोरोफाइट में जा रहा है, स्पोरोफिटिक जनरेशन में डिप्लॉयड स्टेज में जा रहा है। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, that is called as the diplontic life cycle. इसको हम डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल बोलते हैं। कहाँ पाया जाता है, ये आपके एल्गे में पाया जाता है। इवन gymnosperm में, angiosperm में डिप्लॉन्टिक ही लाइफ साइकिल होता है। gymnosperm, angiosperm में डिप्लॉन्टिक ही लाइफ साइकिल होता है। फ्यूकस और क्लेडोफोरा में, फ्यूकस और क्लेडोफोरा में जो होता है वो डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल होता है, ठीक है। अब उसके बाद है आपका हैप्लो डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। इसमें हैप्लॉइड और डिप्लॉयड फेज, हैप्लॉइड और डिप्लॉयड फेज, हैप्लॉइड और डिप्लॉयड फेज जो होती है वो इक्वल होती है। इक्वल होती है कैसे, क्योंकि यहाँ पे स्पोरोफाइट था, ठीक है, यहाँ पे आपको स्पोरोफाइट दिख रहा है। अब स्पोरोफाइट क्या करेगा, वो जर्मिनेट करेगा, मियोसिस करके क्या बनाएगा, स्पोर बनाएगा। आ गया हैप्लॉइड फेज। अब स्पोर क्या करेंगे, गैमेटोफाइट बनाएँगे। गैमेटोफाइट क्या करेंगे, माइटोसिस से गैमेट बनाएँगे, दोनों फ्यूज होंगे, जायगोट, जायगोट से क्या बनेगा, स्पोरोफाइट बन गया। तो ये चीज़ क्या हुई, हैप्लॉइड और डिप्लॉयड फेज दोनों इक्वल हैं, लेकिन इसी को हम बोलते हैं हैप्लो डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। और कहाँ पाया जाता है, ये एल्गे में भी पाया जाता है। कहाँ पे, डिक्टियोटा एक एल्गे है जिसमें हैप्लॉन्टिक डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल पाया जाता है। और साथ में ब्रायोफाइट और pteridophytes में तो ये होता ही होता है। और कुछ ऐसी एल्गे हैं, ठीक है, कुछ ऐसी मोस्ट एल्गल जेनेरा है जो कि हैप्लॉन्टिक है, और सम सच एज एक्टोकार्पस जो होती हैं और पॉली जो हम पॉलीसाइफोनिया जो होती हैं, ये एग्जाम्पल हैं आपके। और kelps are example of haplodiplontic. अब देखो एनसीईआरटी क्या बोलती है आपकी, ठीक है, बोले कि यहाँ पे how different plant group as well as individual representing them differ in following pattern. Sporophytic generation जो होती है is represented only by one cell zygote, ठीक है। स्पोरोफाइट मतलब डिप्लॉयड फेज होती है, जाइगोट बना। There is no free living sporophyte. Sporophyte जो होती है फ्री लिविंग नहीं होती है ऐसे ऑर्गेनिज्म में, ठीक है। मियोसिस जाइगोट में होगी, जिसकी वजह से क्या होता है कि मतलब स्पोर बनेंगे लेकिन हैप्लॉइड बनेंगे, और हैप्लॉइड स्पोर क्या करेंगे, माइटोटिकली क्या बनाएँगे, वो गैमेटोफाइट बनाएँगे, और गैमेटोफाइट क्या करेंगे, ये डोमिनेंट है, फोटोसिंथेटिक फेज होती है प्लांट में, और फ्री लिविंग गैमेटोफाइट होता है, और this kind of life cycle जो होता है वो हैप्लॉन्टिक होता है। मैनी एल्गे।
मैनी एल्गे जैसे वॉल्वॉक्स हो गया, स्पाइरोगैरा हो गया, क्लमाइडोमोनास जो होते हैं, ये इसी पैटर्न को फॉलो करते हैं। अदर जो है ऑन द अदर एक्सट्रीम क्या हो गया, is the type where diploid sporophyte जो होती है वो डोमिनेंट है, जहाँ पे स्पोरोफाइट क्या होती है, डोमिनेंट होती है, फोटोसिंथेटिक होती है, ठीक है, एंड इंडिपेंडेंट फेज होती है प्लांट की, और गैमेटोफेज होती है वो सिंगल और फ्यू सेल को जो है ये हैप्लॉइड गैमेटोफाइट को रिप्रेजेंट करती है, इसको बोलते हैं diplontic life cycle. Diplontic life cycle जैसे एल्गा जो होगी आपकी फ्यूकस, फ्यूकस जो होती है उसमें ये पैटर्न शो होता है। इन एडिशन जो आपके angiosperm है, gymnosperm जो होते हैं इसी पैटर्न को फॉलो करते हैं, ठीक है, जहाँ पे गैमेटोफिटिक फेज होती है बहुत ही फ्यू होती है मल्टी सेल। याद रखना Fucus and Cladophora, Fucus and Cladophora जो होते हैं डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल शो करते हैं along with gymnosperm and angiosperm. लेकिन ब्रायोफाइट एंटेडोफाइट्स होते हैं ये क्या करते हैं, ये हैप्लोडिप्लॉन्टिक फेज शो करते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें बोथ हैप्लॉइड और डिप्लॉइड फेज या स्पोरोफिटिक और गैमेटोफेज होते हैं वो मल्टीसेलुलर होती हैं, लेकिन ये डोमिनेंट फेज में डिफर करते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि ब्रायोफाइट में डोमिनेंट फेज कौन सी थी, गैमेटोफाइट थी, स्पोरोफाइट पैरासाइट के रूप में उसके ऊपर प्रेजेंट था। उसी तरह आपने pteridophyte में देखा होगा कि मतलब स्पोरोफाइट जो है डोमिनेंट थी और गैमेटोफाइट अलग था लेकिन इंडिपेंडेंट था, ठीक है। तो एक डोमिनेंट इंडिपेंडेंट फोटोसिंथेटिक थैलोइड और erect phase represent by the haploid gametophyte और अल्टरनेट करती है short lived multicellular sporophyte, partially totally depend करता है गैमेटोफाइट के ऊपर फॉर एंकरेज एंड न्यूट्रिशन के लिए, और ऑल ब्रायोफाइट होते हैं इस पैटर्न को रिजेंबल करते हैं। उसी तरह डिप्लॉइड स्पोरोफाइट्स होती है, ये डोमिनेंट थी, इंडिपेंडेंट थी, फोटोसिंथेटिक थी, वेस्कुलर प्लांट बॉडी थी, वेस्कुलर प्लांट बॉडी थी और it alternate with multicellular saprophytic और autotrophic independent but short live, auto independent है लेकिन short live gametophyte. Such pattern is called as the haplodiplontic life cycle और ऑल pteridophyte ये पैटर्न और ब्रायोफाइट जो होते हैं हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल शो करते हैं। इंटरेस्टिंगली क्या होता है, कुछ एल्गल जेनेरा जैसे हैप्लॉन्टिक है, some of them such as Ectocarpus, Polysiphonia जो होते हैं ये हैप्लोडिप्लॉन्टिक होते हैं, हैप्लोडिप्लॉन्टिक शो करते हैं, ठीक है, एक्टोकार्पस और पॉलीसाइफोनिया एंड फ्यूकस जो होता है ये डिप्लॉन्टिक शो करता है, फ्यूकस एंड क्लर। याद रखना मैक्सिमम एल्गे जो होती है ना, देखो हमने तो ये पढ़ा कि हैप्लॉन्टिक में एल्गे ही आती है, एल्गे मैक्सिमम जो होती है हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल शो करती है। डिप्लॉन्टिक में आपके angiosperm और gymnosperm आते हैं, ठीक है, ठीक है। हैप्लोडिप्लॉन्टिक में आपके ब्रायोफाइट आते हैं और pteridophytes आते हैं। नॉर्मली उसमें डिपेंड करता है कि आपका डोमिनेंट फेज कौन सी है। लेकिन देखो एल्गे जो है ना, एल्गे एक ऐसा ग्रुप है ना जो कि हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल भी शो करता है। जैसे आपने क्लमाइडोमोनास के बारे में पढ़ा, वॉल्वॉक्स के बारे में पढ़ा, स्पाइरोगायरा के बारे में पढ़ा, उसमें हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है, ठीक है। डिप्लॉन्टिक फ्यूकस है, फ्यूकस डिप्लॉन्टिक भी शो करिए भाई, ठीक है, फ्यूकस आ रहा है, ठीक है, क्लैडोफोरा आ रहा है, ठीक है। लेकिन हैप्लोडिप्लॉन्टिक में भी आ रही है, देखो कौन सी एक्टोकार्पस एंड पॉलीसाइफोनिया जो होते हैं ये हैप्लोडिप्लॉन्टिक का केस है, ठीक है, आपने याद रखना है, ठीक है, ये चीज़ आपने याद रखनी है। उसके बाद यहाँ पे एक और चीज़ आपने रखनी, लार्जेस्ट एग, लार्जेस्ट स्पर्म और लार्जेस्ट ओव्यूल जो होता है it is found in Cycas, ठीक है। Largest egg, largest sperm, largest ovule जो होता है वो कहाँ पाया जाता है, वो आपके साइकस में पाया जाता है। और जिंको बाइलोबा को हम कॉमनली क्या बोलते हैं, जो है मेडन हेयर ट्री भी बोलते हैं, maiden hair, maiden hair tree भी बोलते हैं, ये भी आपने याद रखना है, मेडन हेयर ट्री बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद है बेटा आपका सिक्वा, सिक्वा जो होता है उसको रेडवुड ट्री भी हम बोलते हैं। तो this is all about your, all about your plant kingdom. Plant kingdom में हमने पाँच डिवीजन पढ़े, एल्गे पढ़ा, ब्रायोफाइट पढ़ा, टेरिडोफाइट पढ़ा, angiosperm पढ़ा, gymnosperm पढ़ा, डिटेल में हमने स्टडी कर लिया है। अब जो है मतलब आपने इससे ही क्वेश्चन बनते हैं, इसको रिवाइज करना है। That's all for today.